यस बच्चों, good evening, good evening, good evening बच्चा लोग, गुड इवनिंग बच्चा लोग। चलो बच्चों फटाफट एक बार चेक कीजिए, आवाज आ रही है क्या? यस बच्चों गुड इवनिंग। बताओ बच्चों सबको आवाज आ रही है क्या? चलो बच्चों गुड इवनिंग, सबको आवाज आ रही है? चलो क्या बात है, क्या होता है। Good evening, good evening, good evening. Yes बेटा, लेक्चर बड़ा प्राइवेट होगा आज, मैंने सुबह बताया था बेटा, सुबह मैंने बताया था। चलो बेटा, बेटा मुझे बताइए, बेटा मुझे बताओ, आज वैसे Shrikant sir I think cash flow शुरू किया बेटा, सर ने भी कैश फ्लो शुरू किया अकाउंट में। तो मुझे बताओ बच्चों, अभी देखो जैसे मैंने अपन ने सुबह डिस्कशन किया था, अपन कैश फ्लो और फंड फ्लो बेटा पढ़ने वाला, राइट ना। तो सर देखो कैश फ्लो और फंड फ्लो में, देखो फंड फ्लो में वैसे भी इनडायरेक्ट मेथड में काम में आता है। तो सर कैश फ्लो में मैं आपके लिए लेने वाला हूँ इनडायरेक्ट मेथड। तो मेरा आपसे सवाल है, तो बच्चों इनडायरेक्ट मेथड क्योंकि आपको अकाउंट में आज ही हो चुका है, अकाउंट में आज ही हो चुका है, तो कैसे करूँ, मतलब यहाँ पे थोड़ा सा फास्ट लूँ, डेप्थ में लूँ, क्या लूँ, जरा बताइए मुझे, जरा आप मुझे बताओ, अकॉर्डिंगली मैं वैसे प्लान करता हूँ लेक्चर। बोलो अच्छा क्या करूँ, इनडायरेक्ट मेथड थोड़ा सा फास्ट लूँ, स्लो लूँ, क्या करूँ, जरा बताएंगे मुझे। डेप्थ में चाहिए, डेप्थ में चाहिए, यस बेटा वही सर ने लिया है cash flow. Take a master question, नहीं बेटा क्वेश्चन तो लूंगा प्रॉपर बेटा, लेकिन मुझे बताओ कि मतलब डायरेक्टली सम शुरू करूं या कंसेप्ट बताओ, मतलब मैं वही पूछ रहा हूँ। ओके हाँ वीरभद्र, कंसेप्ट तो वही, कैश फ्लो क्या है, मतलब कैश फ्लो वही होता है, अकाउंट एफ एम ओ, कैश फ्लो वही रहेगा ना बेटा जी।
चलो ठीक है, कुछ बच्चों वाले सर डेप्थ में लीजिए, चलो कोई दिक्कत नहीं बेटा, ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं। तो सुनो बच्चों, अगर डेप्थ में बच्चों लेना बेटा जी तो आपने इनडायरेक्ट बच्चों में आज भी चलेगा और कल भी चलेगा, चलेगा क्या? मतलब आज भी लूंगा मैं, कल भी लेता हूँ, प्रॉपर अच्छे से खत्म करा के दूंगा। ओके, फंड फ्लो आज नहीं हो पाया, फंड फ्लो बेटा आज नहीं हो पाएगा बेटा जी, आज ओनली कैश फ्लो होगा, आज बेटा कैश फ्लो होगा, कल भी बेटा हाफ लेक्चर बेटा कैश फ्लो होगा, देन कल के बेटा हाफ लेक्चर फंड फ्लो करा पाऊंगा बेटा जी। फंड फ्लो को अगर आपको कैश फ्लो का बेटा इनडायरेक्ट में तो समझा रहा, फंड फ्लो बिल्कुल मुश्किल नहीं, फंड फ्लो बेटा आपका एक घंटे में हो जाएगा। ओके चलो एक बार मैं थोड़ा सा एक बार मेरे वैसे कराता हूँ, ठीक है, थोड़ा ध्यान देंगे बेटा जी, एक बार तो मेरे वैसे बताता हूँ, क्योंकि मुझे देखो मेरा प्रॉब्लम बेटा क्या आता है, आपने जो बेटा पढ़ा है फॉर्मेट और जो मैं बताऊंगा थोड़ा सा बेटा एक दो चीजें आगे पीछे हो सकती है बेटा जी, मतलब आगे पीछे मतलब क्या, कुछ वर्डिंग बेटा अलग हो सकती है, बाकी कंसेप्ट बेटा ओवरऑल क्या होता है सेम होता है, कंसेप्ट बच्चों ओवरऑल सेम होता है। चलो बच्चों स्टार्ट कर लेते हैं। अब सुनो बेटा जी, कैप्सूल बैच में आज का अपना टॉपिक है that is cash flow statement. Okay, अब बच्चों आप सबको पता है बेटा, आपको सबको पता है कि कैश फ्लो में पहले एक बार रिवाइज करते हैं कैश फ्लो के फॉर्मेट। बेटा मुझे आता है कैश फ्लो में कितनी एक्टिविटी होती है बच्चों? कैश फ्लो में होते हैं तीन activity, operating activity, investment activity और बच्चों क्या होता है फाइनेंशियल एक्टिविटी। फिर से बताओ कैश फ्लो में कितने एक्टिविटी होते हैं? तीन। कौन से होते हैं? Operating, investment and financial. Business के डे टू डे ऑपरेशन में, बिजनेस के डे टू डे ऑपरेशन में जो पैसा आता है या जो पैसा जाता है, बिजनेस के डे टू डे ऑपरेशन में जो पैसा आता है या जो पैसा जाता है उसे हम बोलते हैं कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग। जैसे रॉ मटेरियल परचेज करना, वेजेस को पे करना, रेंट पे करना। ओके बेटा, ये सारी बातें कब होते हैं? डे टू डे ऑपरेशन में। बिजनेस के डे टू डे ऑपरेशन में आप गुड्स बेचोगे, बिजनेस के डे टू डे ऑपरेशन में आप रॉ मटेरियल क्या करोगे? परचेस करोगे, डे टू डे ऑपरेशन में रेंट पे करोगे, इनकम टैक्स पे करोगे। ये सारा कौन है आपका? Cash flow from operating.
एसेट को खरीदने से या एसेट को बेचने से, एसेट को खरीदने से या एसेट को बेचने से जो पैसा आ रहा है या जो पैसा जा रहा है उसको हम लोग बोलते हैं cash flow from investment activity. क्या बोलते हैं? Cash flow from investment activity. फिर बिजनेस को फाइनेंस पाने के लिए, बिजनेस को लोन पाने के लिए जो एक्टिविटी करोगे, बिजनेस को फाइनेंस पाने के लिए जो भी बातें करोगे वो cash flow from financial. Business को फाइनेंस पाने के लिए आप लोन लेते हो, बिजनेस को फाइनेंस पाने के लिए शेयर इश्यू करते हो, बिजनेस को फाइनेंस पाने के लिए डिबेंचर इश्यू करते हो। शेयर इश्यू करना और उसका रिडम्पशन करना फाइनेंशियल, डिबेंचर इश्यू करना उसका रिडम्पशन क्या है? फाइनेंशियल है। लोन लेना और लोन रिपे करना बच्चों को ने फाइनेंशियल है। I hope ये बेसिक आपको पता है। ओके, अब देखिए sir, what is the format of cash flow statement? Cash flow का format as per accounting standard 3, as per AS 3, cash flow का फॉर्मेट क्या है? कैश फ्लो का पहला आइटम क्या है? Cash flow from operating activity. दूसरा आइटम क्या होता है? Cash flow from investment activity. पर उसके बाद नेक्स्ट बच्चों क्या आएगा? Cash flow from financial activity. और तीनों का बेटा सम बेटा कौन सा आएगा? तीनों का बच्चों सम क्या आएगा? Net increase in cash and cash equivalent. तीनों मिला के क्या मिलेगा? Net increase in cash and cash equivalent. उसमें ऐड कीजिए ओपनिंग कैश, तो बच्चों क्या मिलेगा? Closing cash. ये आपको पता होगा। यस विजेंद्र मेरे भाई, विजेंद्र मेरे भाई पक्का बेटा CMA फाइनल बेटा आएगा बेटा जी, डोंट बेटा जी। इस बेटा अटेम्प्ट में CMA फाइनल कॉस्टिंग का बेटा मैराथन आएगा, चिंता मत के बेटा जी। वो बेटा मैराथन मोस्टली मैं जून के एंडिंग में यूट्यूब पे अपलोड करूंगा, उस पर मेरा काम चल रहा है, डोंट वरी बेटा जी। जून के एंडिंग मैराथन आएगा बेटा CMA फाइनल के लिए कॉस्टिंग का, चिंता मत कीजिए। ओके चलो बेटा अब मैं पढ़ाई कंटिन्यू कर रहा हूं। बेटा मुझे कैश फ्लो को निकालने के कितने मेथड है? सर बेसिकली कैश फ्लो को बनाने के दो मेथड है, डायरेक्ट मेथड और इनडायरेक्ट मेथड। एक्चुअल में, एक्चुअल में डायरेक्ट और इनडायरेक्ट ये कैश फ्लो के मेथड नहीं है, ये कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग को निकालने के मेथड है। Sir cash flow from operating को निकालने के कितने मेथड है? दो। कौन से? डायरेक्ट और इनडायरेक्ट। अभी हम लोग डिस्कस करने वाले अबाउट इनडायरेक्ट मेथड। अब देखो यार बच्चों, इनडायरेक्ट मेथड में मैं थोड़ा सा अपने वे से बताऊंगा। एक बार जरा मुझे बताइए क्या आपने जो पढ़ा अकाउंट में फॉर्मेट वो वैसा है या कुछ अलग है? देखो एक बार समझना, 80% बातें सेम होती है, बस क्या होता है मतलब कुछ नाम अलग वे से हो सकते हैं, समझा बेटा जी? जैसे मान लो मैं आपको बोलता हूं बच्चों, कोई बोलेगा बेटा, कोई बोलेगा नालायक, हो तो आप पीछे हो, हाँ कि नहीं? बच्चे बोलने दो, बेटा बोलने दो, नालायक बोलने दो, अल्टीमेटली बेटा कौन हो? आप पीछे हो कि नहीं? तो सेम थिंग बेटा जी, थोड़ा सा चीजें इधर हो सकती है बट कंसेप्ट वही है, सॉल्यूशन वही आएगा, फॉर्मेट वही रहेगा, ठीक है। अब देखेंगे How to find cash flow from operating activity, how to find cash flow from operating activity, how to find cash flow from operating activity by which method? Indirect method. मैं दोबारा बता रहा हूं, how to find cash flow from operating by indirect method. देखो सर, इनडायरेक्ट में अगर आपको निकालना है cash flow from operating, indirect में सबसे पहला आइटम होता है net profit before tax and dividend. पहला आइटम क्या होता है? Net profit before tax and dividend. उसमें एडलेस करो चेंजेस फॉर पीएनएल, उसमें एडलेस क्या करोगे? चेंजेस फॉर पीएनएल, उससे आपको मिलेगा ग्रॉस ऑपरेटिंग प्रॉफिट। क्या मिलेगा बच्चों? Gross operating profit. उसमें एडलेस कीजिए चेंजेस फॉर वर्किंग कैपिटल, उसमें एडलेस कीजिए चेंजेस फॉर वर्किंग कैपिटल, तो आपको मिलेगा कैश जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेशन। चिंता मत कीजिए, मैं शॉर्ट में इसका लॉजिक बताऊंगा, ज्यादा डेप्थ में नहीं जाऊंगा बच्चों। जिन्हें इसके रेगुलर बच्चों लेक्चर देखे होंगे मेरे बेटा जी, मैं रेगुलर बच्चों क्लास में मैंने प्रॉपर ये फॉर्मेट कैसे बनता है उसको एक घंटा डिस्कस मैंने किया। मतलब profit and loss account, PNL appropriation account, इनसे ये फॉर्मेट कैसे बनता है उसका एग्जैक्टली लॉजिक, यही ऐड क्यों किया वही लेस क्यों किया बेटा, मैंने प्रॉपर एक घंटा लॉजिक बताया। क्यों revision लेक्चर बच्चों इतना लॉजिक मैं डेप्थ में बता नहीं पाऊंगा, बट चिंता मत करो, जो बताऊंगा दिमाग में जाएगा बेटा, मेरी गारंटी है। कैश जनरेट फ्रॉम ऑपरेशन, उसमें से आप लेस कीजिए टैक्स पेड, क्या लेस करोगे? टैक्स पेड, तो आपको क्या मिलेगा? Cash flow from operating activity. क्या मिलेगा आपको? Cash flow from operating activity. तो सर एक काम करेंगे, सुनो बच्चों, अब एक काम करो, आ, आपने बेटा जी अकाउंट में जो पढ़ा है बेटा फॉर्मेट, जैसे काम करो कोई भी एक दो बच्चा ना बेटा, बस मुझे व्हाट्सएप पे वो फॉर्मेट एक बार मुझे शेयर कीजिए, व्हाट्सएप पे शेयर कीजिए, तो एक बार मैं कंपेयर कर पाऊंगा कि आपने क्या पढ़ा फॉर्मेट। तो चिंता मत करो, मैं उसी तरीके से आपको पढ़ाऊंगा, तो कंफ्यूजन नहीं होगा, नहीं तो बेटा अन्य से क्या होगा, फालतू के लास्ट में कंफ्यूजन होगा एग्जाम के लास्ट मोमेंट पे। तो मैं आपको समझाता हूं कि उस दोनों चीज में क्या लिंकेज है। चलो कोई बच्चे एक दो तरीके बच्चे बेटा जी जो आपने इनडायरेक्ट का पढ़ा अपने फॉर्मेट, बस मुझे व्हाट्सएप पे भेजिए।
यश शिवांग मेरे भाई कल आग लगा देंगे मैथ्स के मैराथन में, कल आग लगा मैथ्स के मैराथन लगा देंगे। अरुण मेरे भाई दिल्ली डायरेक्टली छः महीने बाद बेटा, अभी छः महीने बाद। यस आ गया मेरे पास। ओके बड़े पढ़ के सुनाओ मैं, देखो आपने क्या पढ़ लिखा है फॉर्मेट आपने, कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग निकाला format, net profit before tax and extraordinary item, मतलब वही net profit before tax and dividend same है। ओके आप लोग डिविडेंड नीचे लिखते हो, कोई दिक्कत नहीं बेटा जी, कोई दिक्कत नहीं। फिर उसमें एडलेस करो नॉन कैश एक्सपेंडिचर, जो बेटा मैंने आपको बताया चेंजेस फॉर पीएनएल, उसको आप नॉन कैश बोल सकते हो, जैसे कि डेप्रिसिएशन, अमोर्टाइजेशन, ये सब आप क्या करोगे, depreciation, amortisation, return of expenditure, ये सब ऐड करोगे, ट्रांसफर टू रिजर्व, ओके ये सब ऐड करोगे, ठीक है। बाद में क्या नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस भी आप ऐड करोगे, loss on sale of asset, और फिर नॉन ऑपरेटिंग इनकम क्या करोगे, लेस करोगे, ठीक है बेटा। मतलब ये जो तुम करते हो ना, इसको मैंने डायरेक्टली बेटा शॉर्टकट में इसको तीन लाइन में निपटा दिया मैंने, ये दो लाइन में निपटा दिया, समझा बेटा। जो आप लोग लिखते हो ना कैश कहाँ से, net profit before tax and extraordinary item से लेकर जो है ना पार्ट आपका नॉन ऑपरेट, अरे बस रे कितने लोग भेजे नालायक को, नॉन ऑपरेटिंग इनकम तक का जो पार्ट है उसको मैंने दो लाइन में निपटा दिया, मैंने दो लाइन में निपटा दिया। चिंता मत करो, लॉजिक बताता हूं मैं आपको, ओके। उसके बाद में आ, क्या मिला आपको, cash flow before working capital, वही बेटा जी ग्रॉस ऑपरेटिंग प्रॉफिट का मतलब है cash flow before working capital है, ओके। उसके बाद उस पर आपने एडलेस क्या किया, वही चेंजेस फॉर वर्किंग कैपिटल, मतलब ही कौन है, करंट एसेट करंट लाइबिलिटी का चेंज, एकदम परफेक्ट है, वही चीज है। फिर लेस करोगे टैक्स पेड तो आपको मिलेगा कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग, बढ़िया। मतलब ऑलमोस्ट लगभग बेटा जी सेम ही कंसेप्ट है, कुछ नहीं है। बस एक बार मैं अभी आपको एक अगले दस मिनट में बेटा दस मिनट बच्चों एक काम करते हैं, जो आपने जो पढ़ा है और मेरा मेरा जो फॉर्मेट है लिंक समझाता हूं तो पूरा बेटा क्लैरिटी आ जाएगा आपको, ठीक है ना। मतलब उसमें क्या होगा कि मेन आपको ये आइडिया आएगा क्या ऐड करना है, क्या लेस करना है, क्यों करना चाहिए, क्यों नहीं करना चाहिए, बेटा पूरी क्लैरिटी आएगी आपको, ठीक है।
यस नैन्सी, कल मैराथन है बेटा, कल मिलेंगे सुबह 9 बजे। चले तो अब बच्चों मैं चाहता हूं कि अभी अगले 10 मिनट के लिए पूरा ध्यान है बच्चों, मैं अगले 10 मिनट में पूरा पूरा कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में उतारने वाला हूं। जो आपने जो पढ़ा जो फॉर्मेट और जो बच्चों मेरा फॉर्मेट, दोनों का लिंकेज एकदम आपके 10 मिनट में आपके दिमाग में डाल दूंगा मैं, ठीक है। देखो इसको बच्चों समझने के लिए, उसको बड़ा समझने के लिए सबसे पहले हम एक बार रिवाइज करते format of profit and loss account and PNL appropriation account. सुनेंगे मेरी बात, 10 मिनट के लिए सुनते जाना है, 10 मिनट के बाद नहीं समझा तो मुझे बोलना, ठीक है, मैं एकदम परफेक्ट करा दूंगा सब चीजें। देखो ऐसा कहा जाता है पीएनएल अकाउंट के 3 पार्ट है। पहला होता है ट्रेडिंग अकाउंट, दूसरा क्या होता है सब, पहला होता है ट्रेडिंग अकाउंट, दूसरा बच्चों होता है पीएनएल अकाउंट, तीसरा होता है पीएनएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट। ओके, सब पहले क्या होता है ट्रेडिंग अकाउंट, पहले से क्या होता है trading account. Sir trading account से आपको क्या मिलेगा? Gross profit. शांति सुनना, पहले क्या होता है सर ट्रेडिंग अकाउंट, उससे आपको क्या मिलेगा? Gross profit. पहले क्या ट्रेडिंग होता है, उससे आपको क्या मिलेगा? ग्रॉस प्रॉफिट आपको मिलेगा। फिर से क्या करोगे, पीएनएल अकाउंट में आप क्या करोगे? ग्रॉस प्रॉफिट क्या करोगे? Brought down. बच्चों पीएनएल अकाउंट में आप क्या करोगे? ग्रॉस प्रॉफिट आप लोग क्या करोगे? Brought down. फिर से क्या करोगे, उस ग्रॉस प्रॉफिट में आप अदर इनकम क्या करोगे? ऐड, जैसे कि इंटरेस्ट रिसीव्ड, फिर profit on sale of investment या profit on sale of asset. Okay, ये सारे बच्चे इनकम ग्रॉस प्रॉफिट में अदर इनकम क्या करोगे? ऐड। एक्सपेंस क्या करोगे? लेस, जैसे कि डेप्रीसिएशन, फिर अमोर्टाइजेशन रिटर्न ऑफ, बराबर है, फिर गुडविल रिटर्न ऑफ, और बच्चों आप लोग क्या क्या बोलते हो जो भी नाम रहते हैं आपके। उसके बाद loss on sale of asset, loss on sale of asset, इनसे आपको क्या मिलेगा? Net profit. पहले क्या बना बच्चों अपने? Trading account. ट्रेडिंग से बच्चों क्या मिलेगा आपको? ट्रेडिंग से क्या मिलेगा? जीपी। फिर हम लोग क्या बनाएंगे? पीएनएल अकाउंट। सब पीएनएल में क्या करेंगे? जीपी क्या करेंगे? Brought down. उस जीपी में अदर इनकम क्या करेंगे? ऐड। एक्सपेंस क्या करेंगे? लेस। उससे बच्चों आपको क्या मिलेगा? नेट प्रॉफिट आपको मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, यस।
उससे आपको क्या मिलेगा? नेट प्रॉफिट आपको मिल जाएगा। फिर आप लोग क्या करोगे, एक बार मिल गया नेट प्रॉफिट, फिर पीएनएल एप्रोप्रिएशन में वो नेट प्रॉफिट क्या करोगे? Brought down. सब पीएनएल एप्रोप्रिएशन में नेट प्रॉफिट क्या करोगे? Brought down. अगर मैं बात करूंगा फॉर्मेट ऑफ पीएनएल एप्रोप्रिएशन, सब पीएनएल एप्रोप्रिएशन में इस साल का नेट प्रॉफिट तो आएगा और उसके अलावा ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो प्रॉफिट था ना, अरे ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो प्रॉफिट था, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, उसमें इस साल का नेट प्रॉफिट क्या हो गया? ऐड। कहां से? पीएनएल। ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो प्रॉफिट था, इसमें बच्चों ऐड हो गया इस साल का नेट प्रॉफिट। पहले का और अभी का मिला के जो प्रॉफिट है, पहले का और अभी का मिला के जो प्रॉफिट है, उसमें से देखो बच्चों कुछ ऐसी चीजें होती है जो प्रॉफिट होने के बाद ही पे करते, जो चीजें प्रॉफिट होने के बाद पे करते या जो प्रॉफिट में से पे करते उनको हम लोग बोलते हैं एप्रोप्रिएशन। एप्रोप्रिएशन का मतलब बंटवारा। अरे किसका बंटवारा? प्रॉफिट का बंटवारा। एप्रोप्रिएशन मतलब क्या है? बंटवारा। अरे किसका बंटवारा? प्रॉफिट का बंटवारा। और प्रॉफिट का बंटवारा तो तब होगा ना जब प्रॉफिट मिलेगा ना। बोलो हाँ या ना। दोबारा बताओ, पीएनएल एप्रोप्रिएशन में क्या होगा? एप्रोप्रिएशन बंटवारा, उसमें ऐसी बातें आएंगी जो प्रॉफिट होने के बाद पे करते। ऐसी कौन कौन सी बातें जो प्रॉफिट में से पे करते हो? सर आउट ऑफ प्रॉफिट सबसे पहले आप क्या करोगे? प्रॉफिट में से क्या करोगे आप? डिविडेंड क्या करोगे? प्रपोज करोगे। फिर से क्या करोगे आप? प्रॉफिट में से क्या करोगे? कुछ टैक्स क्या क्या करोगे? प्रोविजन। प्रॉफिट में से कुछ टैक्स क्या क्या करोगे? प्रोविजन। फिर से क्या करोगे? प्रॉफिट में से क्या करोगे? फिर से प्रॉफिट में से आप लोग करोगे डिविडेंड करोगे प्रपोज। आप डिविडेंड क्या करोगे? प्रपोज। बोलो हाँ या ना। सर डिविडेंड क्या करोगे? प्रपोज। ये सब करने के बाद जो बचेगा इसको हम लोग बोलते क्लोजिंग प्रॉफिट। सर क्या बोलते हैं इसको हम लोग? Closing profit. ये सबको पता है क्या रे बच्चों? बोलो हाँ या ना। कोई दिक्कत यार? सब मेरे साथ हैं। पीएनएल से क्या मिला आपको? Net profit. पीएनएल से क्या मिला आपको? Net profit. फिर हम लोग क्या करेंगे बच्चों? ये नेट प्रॉफिट हम लोग क्या करेंगे? ब्रॉट डाउन करेंगे। नेट प्रॉफिट हम क्या करेंगे? ब्रॉट डाउन करेंगे। ओके, फिर सर क्या करेंगे? नेट प्रॉफिट जो बातें आउट ऑफ प्रॉफिट दोगे, जो बातें बेटा क्या करोगे? आउट ऑफ प्रॉफिट दोगे। सर आउट ऑफ प्रॉफिट क्या करोगे? सर आउट ऑफ प्रॉफिट आप लोग डिविडेंड क्या करोगे? प्रपोज। अब टैक्स क्या क्या करोगे? प्रोविजन। फिर सॉरी डिविडेंड प्रपोज दो बार हो गया क्या? डिविडेंड प्रपोज दो बार हो गया। फिर रिजर्व कहा कुछ क्या करोगे, जनरल रिजर्व को क्या करोगे, ट्रांसफर। फिर उसके बाद जो बचेगा वो आपका कौन है बच्चों, क्लोजिंग प्रॉफिट है। ओके चलो सर जी ये क्लियर है। अब बैक टू, अब इसको मैं लिंक करने जा रहा हूं कैश फ्लो के फॉर्मेट से। अब देखो बच्चों कैश फ्लो के लिए सबसे पहले हम शुरू करेंगे नेट प्रॉफिट। शुरू कहां से करेंगे, नेट प्रॉफिट। अब यहां पे जो नेट प्रॉफिट है बच्चा लोग, यहां पे जो नेट प्रॉफिट है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अरे बच्चों प्रॉफिट में से डिविडेंड क्या करोगे, प्रपोज। प्रॉफिट में से टैक्स क्या क्या करोगे, प्रोविजन। प्रॉफिट में से रिजर्व क्या करोगे, ट्रांसफर। जो बचेगा वह हमारा कौन है, क्लोजिंग है। बात समझना, पहले मेरे पास कौन था, नेट प्रॉफिट था। नेट प्रॉफिट में से डिविडेंड प्रपोज किया, नेट प्रॉफिट में से टैक्स का प्रोविजन किया, नेट प्रॉफिट में से रिजर्व को ट्रांसफर किया। ये सब करने के बाद जो बचा है वो क्लोजिंग है। तो क्लोजिंग को तो क्या ना इसे, ये क्लोजिंग का मतलब क्या है, profit after tax, after dividend and after reserve. ये प्रॉफिट, ये क्लोजिंग मेरा कौन है, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, आफ्टर डिविडेंड है और आफ्टर कौन है, रिजर्व है। समझा बच्चा लोग? सर अगर ये क्लोजिंग डिविडेंड के बाद का है, रिजर्व के बाद का है, हाँ कि नहीं, तो सर ये नेट प्रॉफिट कौन है, उसके पहले का है। सर नेट प्रॉफिट कौन है, उसके पहले का। समझा क्या बच्चों, ये नेट प्रॉफिट कौन है, ये प्रॉफिट बिफोर डिविडेंड, ये प्रॉफिट बिफोर टैक्स और ये प्रॉफिट कौन है, बिफोर रिजर्व। नहीं समझा बोलो हाँ या ना। सर ये सब कौन है, डिविडेंड टैक्स रिजर्व देने के बाद क्लोजिंग मिला है। तो सर ये जो नेट प्रॉफिट है तो क्या ना इसे, यही तो मेरा कौन है, net profit before dividend, net profit before tax, net profit before reserve. इसके लिए बच्चों कैश फ्लो में सबसे पहले शुरू कहां से क्या था, नेट प्रॉफिट। ओके कहां से क्या था, नेट प्रॉफिट। तो यहां पे नेट प्रॉफिट का मतलब क्या है, net profit before tax and before dividend. कुछ लोग बोले सर मैंने अकाउंट में तो पढ़ा था net profit before tax, sir आप बिफोर डिविडेंड क्यों बता रहे हो? चिंता मत करो, जो आपको पता है मैं सेम बता रहा हूं, बस थोड़ा सा वेरिएशन है लिखने के पोजीशन में, मैं सब लिंक करके दूंगा, कोई भी आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, मेरी गारंटी है, चिंता मत कीजिए, ठीक है। सब पहला आइटम क्या होता है, net profit before tax and dividend. Sir ठीक है, नेट प्रॉफिट तो मिल गया। सर हमारा एक्चुअल एम क्या पता है क्या? हमको जीपी निकालना होता है। हमको क्या निकालना होता है? जीपी। सर जीपी क्यों? Gross profit. अरे आपको निकालना है क्या है? Cash flow from operating. बात समझना, आपको निकालना है क्या है? Cash flow from operating. Think logically. Business के डे टू डे ऑपरेशन में, बिजनेस के डे टू डे ऑपरेशन में आप सेल करोगे, उससे पैसा मिलेगा। बिजनेस के डे टू डे ऑपरेशन में आप क्या करोगे? सेल करोगे, उससे पैसा मिलेगा। बिजनेस के डे टू डे ऑपरेशन में आप क्या करोगे? रॉ मटेरियल को परचेस करने के लिए पैसा दोगे। बिजनेस के डे टू डे ऑपरेशन में आप वेजेस के लिए पैसा दोगे। बोलो हाँ या ना? Are you getting my point? ये सब करने के बाद जो बचा है, जो ग्रॉस प्रॉफिट है, अरे बिजनेस के डे टू डे ऑपरेशन में सेल से पैसा मिलेगा, इसको हम लोग बोलते हैं कैश रिसीव फ्रॉम कस्टमर। याद है डायरेक्ट मेथड? बिजनेस के डे टू डे ऑपरेशन में परचेस के लिए पैसा पे करोगे, उसको बोलते हैं cash paid to supplier. Business के डे टू डे ऑपरेशन में वेजेस के लिए पैसा पे करोगे, इसको बोलते हैं कैश पेड टू एम्प्लॉय। ये सब देने के बाद जो बचता है वही कौन है आपका? Cash generated from operation. याद आ रहा है क्या बेटा? उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? Gross profit. तो क्या ना इसे gross profit is nothing but your cash generated from operation. कोई मुझे बोलेगा sir cash generated from operation निकालो, मैं बोलूंगा चिंता क्यों कर रहा है, ये जीपी ले, ये जो जीपी होता है ना वही तो कौन है? Cash generated from operation. But sir ये जीपी कैसे निकालेंगे? हमको तो सर नेट प्रॉफिट पता है, तो सर एक ग्रॉस प्रॉफिट कैसे निकालेंगे? हमको क्या पता है? नेट प्रॉफिट। तो सर ये ग्रॉस प्रॉफिट कैसे निकालेंगे? अब मेरा सिंपल क्वेश्चन है, जीपी से एनपी कैसे निकाला? अरे सर जीपी से एनपी निकालने के लिए जीपी में इनकम क्या क्या? ऐड। जीपी में इनकम क्या क्या? ऐड। और एक्सपेंस क्या क्या? लेस। अरे सर जीपी में इनकम क्या क्या? ऐड। और एक्सपेंस क्या क्या? लेस। तो आपको क्या मिला है? एनपी। अरे कलता है का? जीपी में इनकम क्या करोगे? ऐड। एक्सपेंस क्या करोगे? लेस। तो क्या मिलेगा? एनपी। उसका उल्टा, अगर मुझे एनपी से क्या निकालना है? जीपी। एनपी से क्या निकालना है? जीपी। तो क्या करेंगे? जो इनकम पहले क्या हुआ था? ऐड, अब क्या करेंगे? लेस। जो एक्सपेंस पहले क्या हुआ था? लेस, अब क्या करोगे? ऐड। समझा क्या? मुझे क्या निकालना है? एनपी से क्या निकालना है? जीपी। एनपी से क्या निकालना है? जीपी। तो क्या करेंगे? एनपी से जीपी निकालने के लिए जो एक्सपेंस पहले क्या कहते? लेस, अब क्या करेंगे? ऐड। और जो इनकम पहले क्या थे? ऐड, अब क्या करेंगे? लेस। अरे कलता है क्या?
तो इनकम और एक्सपेंस को एडलेस करना, इनकम और एक्सपेंस को एडलेस करना, इसी को हम लोग बोलते हैं पीएनएल के आइटम को एडजस्ट करना। किसके आइटम? पीएनएल के आइटम। कौन है? अरे बाबा पीएनएल के दो आइटम है। हाँ, कौन होते? एक्सपेंस और इनकम। तो चेंजेस फॉर पीएनएल एडजस्ट करना मतलब एक्सपेंस और इनकम को एडजस्ट करो। जो खर्चे पहले क्या बोलते लेस, अब ऐड करो। जो इनकम पहले क्या हुआ था ऐड, अब क्या करोगे लेस, उससे आपको क्या मिलेगा? Gross operating profit. बच्चों क्या मिलेगा आपको? Gross operating profit. यही तो मेरा जीपी है ना। चलो फटाफट बताओ, बोलो सर कैश फ्लो का पहला आइटम क्या है? सर कैश फ्लो का पहला आइटम क्या है? Net profit before tax and dividend. उसमें क्या करोगे? एडलेस क्या करोगे? Changes for PNL. Changes for PNL मतलब दो बातें एडजस्ट करो, क्या क्या? एक्सपेंस और इनकम। एक्सपेंस क्या करोगे? ऐड। इनकम क्या करोगे? लेस। उससे आपको क्या मिलेगा? Gross operating profit. क्या मिलेगा? Gross operating profit. जो ग्रॉस ऑपरेटिंग प्रॉफिट है उसी को हम लोग बोलते हैं profit before working capital change. क्या बोलते हैं? Profit before working capital change. अब ईमानदारी से बताइए, क्या सबको यहां तक समझा क्या? सब बच्चे मुझे कमेंट करके बताएंगे यहां तक समझा क्या? ये net profit before tax and dividend क्यों लिया, चेंजेस फॉर पीएनएल में क्या ऐड किया, क्या लेस किया, क्यों, और ग्रॉस ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्या है, सबको समझा क्या? यस और नो? सबको यहां तक समझा बेटा जी? यस बच्चे एक मिनट।
बस एक मिनट, रियली सॉरी। चलो ओके, तो बच्चों ये अगर आपको समझा होगा, really sorry, let us continue. तो बच्चों ये अगर आपको समझा होगा, बच्चों ये अगर आपको समझा होगा बच्चा लोग, अब देखो भाई साहब, अब मैं आपको बताना चाह रहा हूं, आपने जो बेटा पढ़ा था बेटा फॉर्मेट, इसको बच्चा आपने पढ़ा जो बच्चा फॉर्मेट पढ़ा बेटा जी, उसको थोड़ा सा बेटा अपन लोग लिंक करते आपने जो पढ़ा फॉर्मेट। <clears throat> अब देखो बच्चों आपने क्या पढ़ा फॉर्मेट, जरा आपका फॉर्मेट पढ़ के बता रहा हूं मैं आपको। फॉर्मेट दोनों एग्जैक्टली सेम है, कुछ भी अलग नहीं बच्चों, कुछ भी अलग नहीं है। देखो आपने क्या पढ़ा है, सबसे पहला आइटम क्या है, net profit, net profit before tax and extraordinary item.
आपने क्या पढ़ा है, एक्स्ट्रा आइटम को थोड़ा साइड में रख देते, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स। बस मैंने क्या बोला है, net profit before tax and dividend, कोई दिक्कत नहीं बच्चों। एक्चुअल में बेटा अल्टीमेटली मुझे होता यहां पे अपना एम क्या, अपने को शुरू कहां से करना है, नेट प्रॉफिट से। मैंने क्या किया, नेट प्रॉफिट बिफोर क्या किया, टैक्स लिया, बिफोर क्या किया, डिविडेंड, बिफोर क्या किया, रिजर्व लिया। आपने सिर्फ क्या लिया, नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स, कोई दिक्कत नहीं। डिविडेंड रिजर्व आप बाद में लेने वाले हो, मैंने सबसे पहले क्या, सबके पहले लिया मैंने, ठीक है। फिर बच्चों आपने उसमें क्या क्या बताया क्या, फिर बच्चों आपने उसमें क्या किया, आपने उसमें एडलेस बच्चों क्या किया, आपने उसमें ऐड क्या किया, नॉन कैश एक्सपेंडिचर। जैसे नॉन कैश एक्सपेंडिचर में आपने बच्चों क्या किया, देखो प्रोविजन फॉर टैक्सेशन, पर प्रोविजन टैक्सेशन वापस क्यों ऐड करेंगे, ये तो पहले आ चुका है। अगर नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स हम ले चुके हैं बेटा, यहाँ पे बिफोर टैक्स अगर ले चुके हैं तो प्रोविजन फॉर टैक्स वापस लिखने कोई भी जरूरत नहीं बेटा जी, वो मत लीजिए। डायरेक्टली बच्चों आपने वहां पे लिखा है, देखिए प्रपोज डिविडेंड आपने लिखा है, आप देखो आपका फॉर्मेट देखिए। फिर उसमें से आपने क्या किया, यहां पे जनरल रिजर्व भी आपने ऐड किया ना, प्रोविजन फॉर रिजर्व। देखो मैंने यहाँ पे डायरेक्टली क्या किया था, नेट प्रॉफिट, मैंने क्या लिया था, नेट प्रॉफिट। वो नेट प्रॉफिट क्या था, बिफोर क्या था, डिविडेंड, बिफोर क्या था, टैक्स, और बिफोर क्या था, रिजर्व। समझा क्या? आपने पहले सिर्फ क्या लिया, नेट प्रॉफिट, मतलब आपने ये क्लोजिंग लिया बच्चों, आपने क्या लिया, क्लोजिंग लिया। अगर आपको निकाला है profit before tax, before dividend, before reserve, तो आपने अलग से आपने क्या किया, डिविडेंड, रिजर्व, टैक्स, आपने अलग से क्या किया, ऐड किया। कुछ फर्क पड़ता है क्या? मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं, मैं डायरेक्टली बच्चों नेट प्रॉफिट लिख रहा हूं मतलब, और आपने उसको बाद में अलग से क्या किया, ऐड किया। कुछ अलग चीज है क्या बेटा जी? ओके यस बेटा, वही बता रहा, वही बेटा, वो सब वही बता रहा बच्चों, मैं बेटा अकाउंट वाला फॉर्म भी बता रहा हूं बेटा जी, कोई चिंता की बात नहीं बेटा जी, अपन कोई भी वैसे कर सकते हैं, कोई वैसे बेटा कर सकते हैं, दोनों दिक्कत नहीं। ओके उसके बच्चों देखो, उसका मैंने क्या किया यार समझा बच्चों। फिर बच्चों हमने क्या किया, उससे मेरा, उसमें हमने क्या किया, चेंजेस फॉर पीएनएल ऐड किया। चेंजेस फॉर पीएनएल में मैंने क्या बोला, एक्सपेंस क्या करो ऐड, इनकम क्या करो लेस, एक्सपेंस ऐड, मैंने बोला एक्सपेंस ऐड, तो आपने बच्चों क्या किया, डेप्रीसिएशन क्या क्या ऐड किया, गुडविल रिटर्न ऑफ आपने क्या किया ऐड किया। फिर सर आपने प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर रिटर्न ऑफ क्या किया ऐड, वही तो एक्सपेंस है ना। बस मैंने बच्चों क्या बोला, एक्सपेंस क्या करो ऐड। बस होता है क्या, जब मैं चेंजेस फॉर पीएनएल बोलता तो मैं सारी बातें कवर हो जाएगी। यहां पे कुछ स्पेसिफिक नाम लिख नहीं बोल रहा मैं, मैं क्या बोल रहा हूं, जितने भी पीएनएल के आइटम है, फिर डेप्रीसिएशन हो, गुडविल राइट ऑफ हो, प्रिलिमिनरी एक्सपेंडिचर हो, उसके बाद पता क्या बेटा, डिस्काउंट और इश्यू ऑफ शेयर हो, ये जितने भी एक्सपेंस है सारे हमने क्या किया, ऐड किए। वही क्या बेटा जी, बस मैंने क्या बोला, चेंजेस फॉर पीएनएल करो, एक्सपेंस क्या करो, ऐड। आपने डायरेक्ट एक्सपेंस के नाम लिख के आपने ऐड किया, बाकी सेम ही चाहिए। फिर मैंने क्या बोला, इनकम क्या करो, लेस करो। मैंने क्या बोला, इनकम क्या करो, लेस करो। आपने उसको क्या बोला, नॉन ऑपरेटिंग इनकम बोला। मतलब क्या क्या बेटा जी, प्रॉफिट ऑन सेल, वो क्या क्या, लेस। इनकम लेस क्या बोलो, या प्रॉफिट ऑन सेल लेस क्या, या इंटरेस्ट क्या क्या लेस क्या। बच्चों कंसेप्ट वही यार, आप लिंक कर पा रहे हो मैं क्या बता रहा हूं, बोल हाँ या ना, समझा मैं क्या बता रहा हूं। उससे आपको बच्चों क्या मिलेगा, मैंने क्या बोला, उससे क्या मिलेगा, ग्रॉस ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। जो ग्रॉस ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वही कौन है आपका, प्रॉफिट बिफोर वर्किंग कैपिटल। वही कौन है, प्रॉफिट बिफोर वर्किंग कैपिटल। सबको यहां तक समझा क्या, बोलो हाँ या ना, बोलो यस और नो। लिंक समझ में आ रहा है क्या? चलो एक बार अपन अच्छे से और डिस्कस कर लेते हैं। बेटा मुझे बताइए, जो अकाउंट वाला जो फॉर्मेट है बेटा उसी को मैं कंटिन्यू कर चले, क्योंकि मतलब क्या दो दो चीजें कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए बेटा जी, क्योंकि बेटा अभी इसके पहले जस्ट पहले आपने वही पढ़ा है। बस मैं क्या करता हूं, मेरे अकाउंट वाला जो फॉर्मेट है बेटा वही रखता हूं, उसको मेरे कंसेप्ट के वे में उसको डाल देता हूं मैं। चलेगा क्या? तो कोई दिक्कत नहीं है बेटा जी, कंफ्यूजन नहीं होगा फिर आप लोगों को। प्राची अक्रूड इनकम बेटा लेस होगा, जो भी इनकम बेटा लेस होगा। जैसे बच्चों मैंने बोला ना, एक्सपेंस बेटा क्या करेंगे ऐड, इनकम क्या करेंगे लेस करेंगे। बच्चों इनकम बेटा लेस, तो जो भी अक्रूड इनकम है सारे बच्चों लेस हो जाएंगे। ठीक है, चलो कंफ्यूजन नहीं हो रहा बेटा जी, कंफ्यूजन नहीं हो रहा ना, डन। ठीक है, चलो एक बार रिवाइज कर लेते हैं। बता बच्चों, पहला आइटम बताओ क्या है, नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट मैंने क्या बोला था, net profit before tax and dividend, लेकिन आप क्या बोल रहे हो, net profit before tax and extraordinary item. कोई दिक्कत नहीं, उसमें एडलेस क्या करोगे बच्चों, यहां पे आपको याद है क्या पीएनएल अप्रोप्रिएशन में याद है क्या, जो बातें छूट गई थी ना वो सारे ऐड करने पड़ेंगे ना। आपको क्या चाहिए, net profit before tax, net profit before dividend, net profit before reserve. तो पीएनएल अप्रोप्रिएशन की बातें पहले क्या करोगे, ऐड। बोलो क्या ऐड करोगे, पीएनएल अप्रोप्रिएशन। उसमें क्या क्या होता है, डिविडेंड प्रपोज, वो क्या करोगे, ऐड।
एक्चुअल में बोलूँ कि नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स नहीं चाहिए, ये नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर रहेगा ना तो फिर आप यहाँ पे टैक्सेशन भी ऐड कर पाओगे। ये नेट प्रॉफिट आफ्टर बच्चों टैक्स है, उस पर डिविडेंड प्रपोज क्या करोगे, ऐड, फिर उसमें सर क्या करोगे, टैक्स का प्रोविजन क्या करोगे, ऐड, क्योंकि अगर मेरा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है तो टैक्स भी मुझे ऐड बैक करना पड़ेगा। डिविडेंड क्या करोगे, प्रपोज ऐड करोगे, प्रोविजन टैक्स क्या करोगे, ऐड, फिर जो जनरल रिजर्व वो भी क्या करोगे, ऐड करोगे, राइट ना। ये सारे पीएनएल एप्रोप्रिएशन के बातें क्या करोगे, ऐड। ये लॉजिक मैंने क्यों बताया बच्चों, कभी कभी पीएनएल एप्रोप्रिएशन के कुछ अलग आइटम भी ऐसे, जैसे मान लो कभी मैनेजरियल रेम्यूनरेशन आता है तो क्लिक होना चाहिए, अरे साहब जो भी पीएनएल एप्रोप्रिएशन में आता है सारा हम लोग क्या करेंगे, ऐड करेंगे। इसको जो भी नाम देना दो, अगर आपने इसको नॉन कैश आइटम बोला तो चलेगा या जो नहीं बोला तो भी चलेगा। इसके साथ में मैंने क्या बोला, चेंजेस फॉर पीएनएल, पीएनएल के आइटम क्या करोगे, ऐड लेस। सब पीएनएल के आइटम मतलब क्या है, एक्सपेंस क्या करोगे, ऐड, इनकम क्या करोगे, लेस। अब तक मैंने क्या एडजस्ट किया, पीएनएल एप्रोप्रिएशन। देखो सिंपल ट्रिक है, शुरू कहां से क्या, नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स से। उसमें सबसे पहले हमने क्या ऐड किया, पीएनएल एप्रोप्रिएशन का आइटम। लॉजिकली करो, रिजर्व, डिविडेंड, डिविडेंड, टैक्स, सब क्या क्या ऐड किया। फिर अब हम कहां जाएंगे, पीएनएल के आइटम। पीएनएल के आइटम में कुछ क्या थे, खर्चे, कुछ क्या थे, इनकम। पीएनएल के आइटम में से खर्चे क्या करोगे, एड बैक, और इनकम क्या करोगे, लेस। क्यों क्या समझ में आ रहा है क्या आपको? क्योंकि सर आपको जीपी निकालना है, एनपी से जीपी निकालने के लिए खर्चे क्या करेंगे, एड बैक, इनकम क्या करेंगे, लेस। जब मैं खर्चे एड बैक करने की बात कर रहा हूं तो मैं क्या बोल रहा बच्चों, गुडविल रिटर्न ऑफ, फिर डेप्रीसिएशन, उसके बाद में बच्चों एक्सपेंडिचर रिटर्न ऑफ, उसके बाद loss on sale of asset. जो भी खर्चे आपको पीएनएल में दिखाई देते ये सारे अपन क्या करेंगे, ऐड। समझा क्या? पीएनएल के सारे खर्चे क्या करेंगे, ऐड, फिर सारे इनकम क्या करेंगे, लेस। किसके, पीएनएल के इनकम। पीएनएल के इनकम में कौन आता है sir, profit on sale of asset, profit on sale of asset, इसको आप लोग बोलते हैं अदर इनकम बोलते हैं, कोई नाम कुछ भी हो रहा है क्या फर्क पड़ रहा है। Profit on sale of asset, income add, जैसे एक्सपेंस क्या करोगे, ऐड, इनकम क्या करोगे, लेस। जैसे आपके अक्रूड इनकम, जैसे आपने बोला अभी इंटरेस्ट रिसीव्ड, वो भी क्या करोगे, लेस। झेपा क्या बच्चों, ये सारे इनकम। फिर डिविडेंड जो होता है ना बच्चों, ये सारे इनकम क्या करोगे, लेस। कौन से, अक्रूड। खर्चे क्या करोगे, ऐड, इनकम लेस। इससे आपको क्या मिलता है, ग्रॉस प्रॉफिट मिलता है। ग्रॉस प्रॉफिट बोलो या profit before working capital change, ग्रॉस प्रॉफिट बोलो या profit before working capital change. ये मेरा कौन है? प्रॉफिट बिफोर वर्किंग कैपिटल। इसमें मुझे क्या एडलेस करना है? चेंजेस फॉर वर्किंग कैपिटल। इसे मुझे क्या एडलेस करना है? Changes for working capital. अरे sir changes for working capital मतलब एग्जैक्टली क्या कहना है आपको? अरे बच्चों वर्किंग कैपिटल मतलब कौन होता है? करंट एसेट और करंट लायबिलिटी। बच्चा लोग वर्किंग कैपिटल क्या होता है? Current asset and current liability. Changes for working capital, changes for working capital adjust करना मतलब करंट एसेट और करंट लायबिलिटी को एडजस्ट करना। ऐसा कहा जाता है करंट एसेट और करंट लायबिलिटी में चार बदलाव होते। There might be increase in current asset, there might be decrease in current asset, there might be increase in current liability, there might be decrease in current liability. दोबारा बताओ, प्रॉफिट बिफोर वर्किंग कैपिटल में क्या एडलेस करोगे? चेंजेस फॉर। आदित्य मेरे भाई दो आप अलग कंसेप्ट इसमें कंफ्यूज हो रहे बेटा जी। वहां पे इन्वेस्टमेंट में इंटरेस्ट पेड आता है और डिविडेंड बेटा जी वहां पे डिविडेंड रिसीव्ड आता है जो कैश में होता है। मैं अक्रूड की बेटा बात कर, अक्रूड की बात कर, अगर आया तो आदित्य मैं अक्रूड की बात कर रहा हूं, मुझे नहीं पता वैसे आपने सम किए कि नहीं बेटा, लेकिन ऐसा हो सकता है बेटा जी। लेकिन अभी ज्यादा कंफ्यूज नहीं करता बेटा जी मैं आपको, मैं जैसे सम आएगा बेटा वैसे बता दो, चिंता मत करो बेटा जी, ठीक है। चलो तो सर देखिए मैं आपको क्या बता रहा था, profit before working capital change में हम लोग क्या करेंगे? चेंजेस फॉर वर्किंग कैपिटल हम क्या करेंगे? Add less. Sir changes for working capital में चार चेंज आएंगे। There might be increase in current asset, there might be decrease in current asset, there might be increase in current liability और there might be decrease in current liability. Sir इसमें से क्या ऐड करे क्या लेस करे, एक सिंपल ट्रिक बता रहा हूं जिनको इसमें कंफ्यूजन होता है, ऐड क्या करे लेस क्या करे। बच्चों करंट एसेट का चेंज आप याद करो, करंट लायबिलिटी आपको याद हो जाएगा। सिंपली याद, सिंपली लॉजिक आप याद करो करंट एसेट का, जो लॉजिक लगाओगे करंट एसेट के लिए उसका एग्जैक्टली क्या होगा? Current liability. मैं लॉजिक बताऊंगा करंट एसेट के लिए। चलो सब बच्चे बताएंगे एसेट किससे बढ़ता है? सर परचेज से। सर एसेट किससे बढ़ता है? परचेज से। एसेट बढ़ा मतलब क्या क्या? परचेज क्या, और परचेज के लिए पैसा देना पड़ता है ना, समझा क्या? एसेट बढ़ा मतलब क्या क्या? परचेज किया, और परचेज के लिए पैसा देना पड़ता है, मतलब कौन है? आउटफ्लो, मतलब कौन है? माइनस है। अरे सर एसेट क्या हो गया? कम। एसेट कम किससे होता है? सेल से। एसेट कम किससे होता है? सेल से। और सेल से पैसा आएगा, पैसा जाएगा तो आउटफ्लो माइनस, पैसा आएगा तो इनफ्लो प्लस। दोबारा बताओ चलो फटाफट, एसेट कब बढ़ता है? अरे सर एसेट किससे बढ़ेगा? परचेज से, और परचेज के लिए पैसा, परचेज के लिए पैसा देना पड़ता है, आउटफ्लो। सर एसेट कम किससे होता है? एसेट कम हो गया मतलब क्या किया? सेल किया। एसेट कम हो गया मतलब बच्चों आपने क्या किया? सेल किया, और सेल से पैसा आता है। सबको झेपा के बच्चों में जो बता रहा हूं, बोलो हाँ या ना। सब इसे कंफर्टेबल है? ओके, सबको झेपा बच्चों में क्या बता रहा हूं? अब जो आपने एसेट के लिए लॉजिक लगाया उसका उल्टा बच्चों किसके लिए होगा? लायबिलिटी के लिए। सर जो लॉजिक एसेट के लिए उसका उल्टा बेटा किसके लिए होगा? लायबिलिटी के लिए। सर एसेट बढ़ने का साइन क्या है? माइनस। सर एसेट बढ़ने का साइन क्या है? माइनस। तो लायबिलिटी बढ़ने का साइन क्या है? प्लस। सर एसेट कम होने का साइन क्या है? प्लस। तो सर लायबिलिटी कम होने का साइन क्या है? माइनस। जो साइन एसेट के लिए उसका उल्टा क्या होगा सर? लायबिलिटी। अरे झेपा बच्चों में क्या बता रहा हूं सर, जो साइन किसके लिए आएगा? एसेट के लिए, उसका एग्जैक्टली उल्टा किसके लिए आएगा? लायबिलिटी के लिए। कोई दिक्कत? दोबारा बताएंगे। एसेट बढ़ा मतलब परचेज किया, आउटफ्लो माइनस। एसेट कम हो गया मतलब सेल, इनफ्लो प्लस। एसेट का उल्टा साइन लायबिलिटी के लिए। ये सब करने से क्या मिलेगा? Cash जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेशन। अरे बाबा बिजनेस के डे टू डे ऑपरेशन से कैश तो जनरेट हो गया, बट जितना पैसा मिला घर लेके जाने का नहीं है। जितना भी पैसा मिला ना उसमें से गवर्नमेंट को टैक्स पे करना पड़ेगा ना, गवर्नमेंट को टैक्स पे करना पड़ेगा। नालायक अरुण, कैश फ्लो कैश बेसिस से बनेगा ना, नाम ही कैश फ्लो बेटा उसका, एक्रू से बनता है पीएनएल, कैश फ्लो कैश से बनता है। क्या जनरेट फ्रॉम ऑपरेशन से क्या लेस करोगे? टैक्स पेड, तो आपको क्या मिलेगा? Cash flow from operating. ये हो गया अपना कैश फ्लो फॉर्मेट। ओके, बाकी मैं सम से पूरा अच्छे से बता दूंगा।
चलो बेटा अब इसके ऊपर क्वेश्चन देखना अपने को। सर इस पर अभी फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, इससे सारा आइडिया क्लियर हो जाएगा। पहले बड़ा सम लो छोटा सम लो, बोलो क्या करो, बड़ा सम लो छोटा सम लो? यस बड़ा सम लेना है। चलो यशराज मेरे भाई जैसा आपको ठीक लगे, क्या बात, तू कैसा गया ऑनलाइन नालायक, बड़ा सम लेना है, चलो क्या बात है। यस बच्चों, यस बच्चा लोग, बस एक दो बच्चा लोग बस एक काम करेंगे, एक बेटा जी जस्ट जेन्युइन बेटा जी मतलब एक आ, मतलब रिक्वेस्ट है इफ पॉसिबल बेटा फॉर यू बेटा, एक अपन बेटा जी एक फाइव मिनट्स के बेटा पॉज लेते, बेटा फाइव मिनट्स के बच्चों पॉज लेते, बस एक पांच मिनट के बेटा मैं आपको बोलूंगा। बच्चों भी देखो अभी बेटा इंस्पायर बेटा करने चैनल बेटा, इसी बेटा चैनल पे बच्चों इंस्पायर चैनल पे बेटा जी अभी बेटा जी अभी अगले एक मिनट में एक वीडियो बच्चों लाइव होने जा रहा है, प्रीमियर होने जा रहा है, अनाउंसमेंट फॉर सीए फाउंडेशन शुभारंभ बैच। मैं आप सबको बच्चों इन्वाइट करना चाहूंगा, मैं चाहूंगा आप सब लोग बेटा जी उसको देखिए बेटा। अभी पांच मिनट बेटा छोटा सा बच्चों वीडियो है, फाइव मिनट्स का बच्चों वीडियो है, जस्ट बेटा जी जस्ट डू वॉच इट, मजा आएगा बेटा जी, अच्छा लगेगा, अच्छा लगेगा। Just will wait for, just will take a short break of बच्चों five minutes, will take a short break of five minutes बेटा जी। बच्चों मैं चाहता हूं कि आप बेटा इंस्पायर बेटा अकेडमी इसी बेटा चैनल पे एक बेटा वीडियो बेटा अभी प्रीमियर होने जा रहा है, that is announcement of शुभारंभ बैच फॉर सीए फाउंडेशन। बेटा एक हमारा बहुत अच्छा बहुत ड्रीम है हमारा, वो ड्रीम बेटा साकार होने जा रहा है। तो मैं चाहता हूं कि इसमें आप सब लोग बेटा जी आप इसमें अगर बेटा रहोगे तो दिल को बहुत अच्छा लगेगा। बस एक फाइव मिनट्स के बेटा, फाइव मिनट्स के लिए बच्चों, यस बेटा जी थैंक यू सो मच बेटा जी। बस चाहता हूं बेटा जी पांच बेटा मिनट के लिए आप ये वीडियो का बेटा जी ये बच्चों वीडियो का बच्चों लिंक छोड़ दीजिए, इसको छोड़ के डायरेक्ट बेटा जी आप लोग सीए फाउंडेशन का जो अनाउंसमेंट है शुभारंभ बेटा जी उस लिंक को बेटा ज्वाइन कीजिए फाइव मिनट्स के लिए। जितने बच्चे लाए, जितने बच्चे लाए बेटा जी, जितने बच्चे बेटा यहाँ पे लाइव है इस लिंक को बेटा छोड़ के आप लोग शुभारंभ बैच की लिंक को ज्वाइन करेंगे प्लीज। यस Yes, thank you, thank you so much Syed बेटा जी, you can comment और देयर बेटा, यू कैन बेटा कमेंट और देयर बेटा जी। यस पक्का बेटा, पक्का बेटा, वहां पे कमेंट करता हूं बच्चों। Yes you can go live over here there. चलो फटाफट जितने बच्चे मुझे यहाँ पे इस वीडियो के व्यूअर कम दिखने चाहिए, कम वहां पे ज्वाइन हो जाइए। बहुत बढ़िया बेटा अनाउंसमेंट है, जितने बेटा आपके जूनियर से बेटा you can share with them. Yes बेटा जितने बच्चे यहाँ पे लाइव बेटा जी प्लीज उस वीडियो को ज्वाइन कर लीजिए। अनाउंसमेंट का बच्चों वीडियो वहां पे ज्वाइन कर लीजिए प्लीज।
बेटा शुभारंभ बैच का वीडियो चल रहा है बेटा जी, इसी चैनल पर बेटा देख लो बेटा जी, शुभारंभ बैच यश, यश मेरे भाई अनाउंसमेंट है शुभारंभ बैच का वीडियो है बेटा। फाइनली वेट इज और दिख जाएगा बेटा वीडियो आपको, आपके ग्रुप में भी लिंक आया होगा।
Thank you so much, thank you so much बच्चों, thank you so much. Yes चलो कंटिन्यू करते हैं। <laughs> पकड़ेंगे, पार्टी भी करेंगे, नाले के पार्टी भी करेंगे। चलो yes, thank you, thank you so much. चलो बस जितने भी तुम्हारे दोस्त हैं नाले को फैला दो सबके पास, ठीक है ना, सिर्फ देखने का नहीं फैलाने का भी है उसको। चलो बेटा अभी कंटिन्यू करना है। चलो अभी इसके ऊपर क्वेश्चन करेंगे अभी। Now let us continue, now question. क्या बात है, चलो सब आगे, चलो सब बच्चे ऑफिस यहाँ पे इस वीडियो में आ जाओ सब लोग। सर अब देखिए अभी आपको पढ़ना है क्वेश्चन नंबर फाइव। बेटा क्वेश्चन बेटा फाइव में ना यहाँ पे दो हज़ार एक और दो हज़ार दो बेटा दो साल के बच्चे बैलेंस शीट दी आपको, ओपनिंग बैलेंस शीट और क्लोजिंग बैलेंस शीट, ये दोनों बच्चों दिए, ओपनिंग और बेटा क्लोजिंग बैलेंस शीट दी आपको, ये दोनों भी दिए आपको। सबको पढ़ो बच्चों, अच्छे से पढ़ो। कमीशन का क्या है बड़ा, फाइनल का क्लास फ्री में तेरे को यशराज, फाइनल का क्लास फ्री में तेरे को। हैदराबाद से बच्चे भेजा तो बच्चों कमीशन बताओ बड़ा। कोमल तेरे को, तेरे को पुणे की बिरयानी फ्री में, तेरे को हैदराबाद लोगों को पुणे की बिरयानी फ्री। देखो इसको बोलते गांव बसाने के लुटेरे आगे। चल नाला एक क्वेश्चन पढ़ लो, ये बैलेंस शीट आपके सामने, ये भी पढ़ लो। चलो नीचे इन्फॉर्मेशन पढ़ लो बच्चों, इन्फॉर्मेशन पढ़ लो सब।
चलो सर क्वेश्चन पढ़ लीजिए। नीचे की जो इन्फॉर्मेशन है प्लीज ध्यान से पढ़ना, दो बार ध्यान से पढ़ना इन्फॉर्मेशन बच्चों, सबसे जरूरी वो है। ये देखो यशराज नालायक बेवड़ा। चलो सबका पढ़ क्या हो गया, डन। अब सुनो बच्चों, अब बेटा देखो सम को बेटा अगर सॉल्व करना बच्चों प्रॉपर बेटा अपन लोग स्ट्रैटेजी से बेटा अपन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। बेटा सबसे पहले बच्चों अपन क्वेश्चन को प्रॉपर बेटा जी मार्क करेंगे। सबसे पहले प्रॉपर बेटा क्वेश्चन को प्रॉपर मार्क करेंगे। ओके बच्चों यहाँ पे सबसे पहले काम करते हैं कौन सा आइटम इन्वेस्टमेंट में, बच्चों पहले मार्किंग करते हैं। जो बेटा आइटम जाएगा इन्वेस्टमेंट उसके लिए आई का मार्क करेंगे, जो बेटा आइटम बेटा ऑपरेटिंग का उसको ओ का मार्क करेंगे, बच्चों फाइनेंशियल एफ का मार्क है। पहले बच्चों मार्किंग करते हैं तो सर थोड़ा सा समझना ईजी पड़ेगा। सर देखो आपको यहाँ पे दी कि आपको बैलेंस शीट दिए, ओपनिंग बैलेंस शीट और क्लोजिंग बैलेंस शीट दिए। ओके सर सबसे पहले को 2001 की बैलेंस शीट बच्चों, पहले क्या 2001 की बेटा बैलेंस शीट। ओके सर 2001 एक और दो ओपनिंग और closing. Fix asset, sir fix asset और डेप्रिसिएशन ये दोनों भी कहां पे आता है? इन्वेस्टमेंट। फिक्स एसेट नॉर्मली बेटा एसेट वाला पार्ट कहां पे आता है? इन्वेस्टमेंट में आता है, समझा क्या? डेप्रिसिएशन को अभी इन्वेस्टमेंट में लो, उसका मैं और एक पॉइंट है मैं बताऊंगा। डेप्रिसिएशन को एक काम करो, देखो फिक्स एसेट तो बच्चों कहां पे आएगा? इन्वेस्टमेंट में आएगा, बराबर है। उसका परचेस और सेल। डेप्रिसिएशन को इन्वेस्टमेंट का मार्क करो और स्टार मार्क करो। स्टार मतलब नॉन कैश आइटम है, मैं स्टार मार्क कर रहा हूं नॉन कैश आइटम के लिए। नॉन कैश कहां पर जाएगा? Changes for PNL, non cash जाएगा changes for PNL. Fix asset में से लेस करो डेप्रिसिएशन, नेट ब्लॉक मतलब कौन है आपका? नेट एसेट है, बराबर है। नेक्स्ट कौन है सर आपका? सन्ड्री, सॉरी नेक्स्ट कौन है सर आपका? इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट भी कहां पे आएगा? Investment activity. अब देखो बच्चों, डेटर, स्टॉक, ये जो भी करंट एसेट है, करंट एसेट और करंट लायबिलिटी, आपको पता है चेंजेस ऑफ करंट एसेट और changes of current liability, current asset और करंट लायबिलिटी का जो चेंज है वो कहां पे जाएगा? वर्किंग कैपिटल में। मैं दोबारा बता रहा हूं, changes of current asset, all current asset and all current liability, इनका चेंज कहां पर जाएगा बच्चों? Changes for working capital, except तीन बातें, एक्सेप्ट तीन बातें, जैसे कि cash in hand, propose dividend और प्रोविजन फॉर टैक्स। मैं दोबारा बता रहा हूं, सबके सब करंट एसेट और करंट लायबिलिटी का जो चेंज है वो जाएगा चेंजेस फॉर वर्किंग कैपिटल, मतलब ऑपरेटिंग में जाएगा, एक्सेप्ट कैश इन हैंड मतलब कैश एट बैंक भी। दूसरा propose dividend and provision for tax. क्यों सर? कैश इन हैंड और cash at bank, sir cash का जो ओपनिंग और क्लोजिंग है, सर कैश का जो ओपनिंग और क्लोजिंग है, कैश का जो ओपनिंग और क्लोजिंग है ये कहां पर जाएगा सर? कैश को ओपनिंग क्लोजिंग जाएगा। कैश फ्लो का लास्ट आइटम याद है क्या? ओपनिंग कैश और क्लोजिंग कैश, तो वो ऑपरेटिंग में नहीं आएगा, ये ऑपरेटिंग में नहीं आएगा। उसके सर अलावा propose dividend and provision for tax, वो भी सर अलग से आएगा ना sir. Propose dividend provision for tax याद है क्या? वो ऊपर अपना आने वाला बच्चों, तो वर्किंग कैपिटल में नहीं आएगा, याद है वो नेट प्रॉफिट में वो एडलेस होने वाले, तो वर्किंग कैपिटल चेंज में नहीं आएंगे। तो मैंने क्या बताया, वर्किंग कैपिटल में कौन कौन नहीं आएंगे? कैश इन हैंड नहीं आएगा, प्रपोज डिविडेंड नहीं आएगा, प्रोविजन फॉर टैक्स नहीं आएगा, ये अनपेड डिविडेंड भी नहीं आएगा। तो सर कौन कौन आएगा? बाकी सभी करंट एसेट और करंट लायबिलिटी। डेटर कहां पे आएगा? ऑपरेटिंग में। स्टॉक कहां पे आएगा? ऑपरेटिंग, क्योंकि करंट एसेट है।
अब समझ में आ रहा है क्या मैं एक बता रहा हूं? सब प्रीलिमिनरी एक्सपेंडिचर कहां पे आएगा? आपको पता है कि sir preliminary expenditure write off किया ना, वो कहां, वो कौन है? नॉन कैश आइटम है, उसको स्टार मार्क करो। देखो depreciation, preliminary expenditure write off, goodwill write off, ये सारे कौन है? नॉन कैश आइटम, ये सब कहां पे आएंगे? याद है क्या? नेट प्रॉफिट में ऐड होंगे ना बच्चों, ये सबको नॉन कैश आइटम है, वो सब आएंगे, उनके लिए हम स्टार मार्क करेंगे। दिमाग में जा रहा मैं क्या बता रहा हूं? उसके बाद सर जी देखो लायबिलिटी साइड में, सर लायबिलिटी साइड में, अब लायबिलिटी में देखो सर, उसके बाद कौन कौन सा करंट लायबिलिटी है? सन्ड्री क्रेडिटर, बिल पेबल, ये करंट लायबिलिटी, ये सब कहां पे आएगा? ऑपरेटिंग, मतलब changes for working capital. Speed ठीक है क्या? मैं पहले क्वेश्चन को समझ के ले रहा हूं सर। इसके बाद देखिए आपको पता है शेयर इशू करना, शेयर इशू करना या शेयर रिडीम करना, यह हमारे फाइनेंशियल एक्टिविटी। डिबेंचर इशू करना और डिबेंचर रिडीम करना कौन है बच्चों? फाइनेंशियल है। बाकी रिजर्व एंड पीएनएल, इनको स्टार मार्क करो, ये सब कहां पे आएंगे? नॉन कैश आइटम में आएंगे। याद है क्या? ये सब ऑपरेटिंग में ऊपर सेक्शन में आएंगे। बच्चों मैंने बेसिक मार्किंग करके, चिंता मत करो, जब हम एक दो क्वेश्चन देखेंगे आपको सारे बेटा मार्किंग की आपको आदत हो जाएगी। अब सर नीचे कुछ इंफॉर्मेशन दिए, इंफॉर्मेशन वन में क्या दिया है? मशीन को बेचने की बात की, मशीन को खरीदना और बेचना ये इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी है। फिर डेप्रीसिएशन दिया है, डेप्रीसिएशन कौन है? नॉन कैश। डेप्रीसिएशन क्योंकि एसेट पे लगता है, इसके लिए इन्वेस्टमेंट का आय का मार्क करो, और डेप्रीसिएशन कौन है? नॉन कैश, इसके लिए स्टार मार्क। मैं डेप्रीसिएशन को दो मार्क है, डेप्रीसिएशन क्योंकि एसेट पे लग रहा है, एसेट कौन है? इन्वेस्टमेंट, तो आय का मार्क है। डेप्रीसिएशन क्योंकि नॉन कैश है, डेप्रीसिएशन कौन है बच्चों? नॉन कैश, तो हमने सर जी क्या किया? स्टार मार्क किया। बाद में कौन है? सोल्ड सम इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट को बेचना, से, sorry okay, sold some investment मतलब इन्वेस्टमेंट को बेचना, sale of investment, sale of investment, ये कौन है sir ji? Investment activity. Next sir कौन है? डिबेंचर का रिडम्पशन कर, रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, सर ये कौन है? फाइनेंशियल है। बाद में कौन है सर? ये फिक्स एसेट के बारे में दिया ना बच्चों, ये भी कहां पे आएगा? इन्वेस्टमेंट में आएगा। आप इस बाद में देख लेंगे। फिक्स एसेट राइट ऑफ करना, सब चीजें कहां पे आएगी, मैं आपको अभी तो अभी तो इन्वेस्टमेंट करो, और साथ में इसका कोई डेप्रीसिएशन है तो नॉन कैश के लिए स्टार मार्क भी कर लेते हैं। सब बेसिक मार्किंग हमने करके लिया, ठीक है। अब मैं सम को सॉल्व करने जा रहा हूं, चलेगा? सब रेडी है? यस और नो? चलो बच्चों अभी साथ में अपन लोग सम को चाहिए तो सॉल्व कर लेते हैं। अब सर मैं क्या करने जा रहा हूं, अब सुनो एक काम करते हैं, आप चाहिए तो एक काम करो बच्चों, इसका फोटो निकालो बेटा जी, क्वेश्चन आपके साथ रहेगा तो अच्छा रहेगा। इसका पहले फोटो निकालो बच्चों, चलो बच्चों इसका फोटो निकालिए, डन।
निकाल बेटा इसका फोटो। अब बच्चों इसका फोटो निकाल तो इसलिए आपके सामने रहेगा तो अच्छा रहेगा बेटा जी, कोई अमाउंट बताने के लिए सब इजी पड़ेगा बेटा आप लोगों के लिए। ओके चलो बच्चा लोग निकाला फोटो बेटा आपने, डन, ठीक है। अब सर देखिए इसके बाद देखो, अब sir back to the question. अब मैं करने जा रहा हूँ कैश फ्लो का फॉर्मेट, कैश फ्लो सॉल्व करने जा रहा हूँ, इनडायरेक्ट मेथड से करने जा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर फाइव, हम पहले बनाते स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो। सब बच्चे मेरे साथ में, आ, नहीं तो चलो आप लिखने में टाइम में जाएगा आपका, फिर कंसेप्ट पे ध्यान नहीं जाएगा, आप बस मुझे गाइड करेंगे। स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो बच्चों पहले प्रॉपर लिख लेता हूँ मैं फॉर्मेट, थोड़ी चीज़ें अपने को बाद मॉडिफाई भी करनी पड़ेगी अपने को। देखो सर सबसे पहला कौन है sir, cash flow from operating. चलो आप लोग जरा बोलते जाएंगे, कमेंट करके बोलते जाएंगे। कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग का पहला आइटम बोलो क्या होता है, बोलो सर पहला आइटम क्या होता है सर जी उसका, नेट प्रॉफिट। जो आपका जो फॉर्मेट है अकाउंट का वो बता रहा हूं, net profit after tax and before extraordinary item, net profit after tax, ठीक है। Okay, net profit after tax, ठीक है। सो उसमें ऐड क्या करोगे आप, सो उसमें ऐड क्या करोगे, नॉन कैश आइटम। सर मुझे आता है इस क्वेश्चन में नॉन कैश आइटम कौन कौन से थे याद आ रहा है क्या? मेरे को डेप्रीसिएशन एक मेरे को याद आ रहा है। सर पहले एक काम करते नहीं तो काम करते, सबसे पहले बच्चा बोला वो नहीं क्या, सबसे पहले हम क्या करेंगे उसमें रिवर्स जाएंगे, याद है क्या? रिवर्स में क्या करेंगे सर, पीएनएल अप्रोप्रिएशन का आइटम ऐड करते हैं। क्या करेंगे sir, PNL appropriation. Sir PNL appropriation में क्या क्या होता है सर, पीएनएल अप्रोप्रिएशन में ये तुम्हारा प्रपोज डिविडेंड आता है, इस साल कितना डिविडेंड प्रपोज किया। फिर कौन आएगा सर, इस साल कितना टैक्स का प्रोविजन किया वो आएगा। फिर इस साल कितना रिजर्व को आपने ट्रांसफर किया, इस साल कितना जनरल रिजर्व को ट्रांसफर किया वो आएगा।
ठीक है। उसके अलावा और कौन है सर नॉन कैश में? सर नॉन कैश में इस साल का डेप्रिसिएशन, मैं बार बार वर्ड यूज कर इस साल का, तो करंट ईयर की बात करो डेप्रिसिएशन। फिर इस साल का कौन आएगा, कितना प्रीलिमिनरी एक्सपेंडिचर राइट ऑफ किया। सर अभी इतना तो मुझे याद आ रहा है, बाकी अगर सब में कुछ मिलेगा तो मैं देख लूंगा, ठीक है ना सर। ये नॉन कैश आइटम ऐड, बाकी और भी आ सकता है, जैसे आप मशीन को बेच रहे हो उस पर लॉस हुआ, वो भी ऐड करना बेटा पड़ सकता है। आप इन्वेस्टमेंट को बेच रहे हो उस पर भी लॉस हुआ तो ऐड करना पड़ सकता है। आप यहाँ पे एसेट को राइट ऑफ कर रहे हो, वो भी कौन है आपका लॉस है, वो भी ऐड करना पड़ेगा। तो उसके लिए मैं कुछ तीन चार लाइन बच्चों ब्लैंक छोड़ रहा हूँ, इसमें कुछ और भी बातें आ सकती है सर। फिर उसमें मैं क्या लेस करूंगा, उसमें सर लेस करूंगा मैं यहाँ पे आपका नहीं क्या जो अदर इनकम होता ना, या जो आपका नॉन ऑपरेटिंग इनकम होता है, यहाँ पे नॉन ऑपरेटिंग इनकम में जैसे आ सकता है कि बच्चों मान लीजिए जैसे कुछ इंटरेस्ट अगर रिसीव हुआ है, अक्रूड इंटरेस्ट है, वो आ सकता है बच्चों। कुछ अगर अक्रूड डिविडेंड रिसीव्ड है वो भी आ सकता है। या फिर सर यहाँ पे आ सकता है कि और कौन आ सकता है, sale on sorry profit on sale of asset, profit जैसे लॉस अपने ऊपर ऐड किया था वैसे प्रॉफिट क्या करेंगे लेस। ये सारी बातें बेटा एडलेस में हो सकती है बेटा, सब मॉड्यूल में नहीं बेटा जी, मेरे नोट्स का समय बेटा। ओके, ये सब किया, ये सब करने से आपको क्या मिलेगा, कैश जनरेटेड फ्रॉम ऑपरेशन। मैं पहले सम को समझ के ले रहा हूं, जितना भी ऑपरेशन से कैश जनरेट हुआ ना बेटा, उसमें से लेस क्या करेंगे, टैक्स पेड। ये टैक्स पेड करने के बाद जो बचेगा उसको हम लोग बोलते हैं cash flow from operating activity. सबसे पहले कौन है सर हमारा, कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग, ये हमारा पार्ट ए मिल गया। पार्ट बी में कौन है, cash flow from investment activity. पहले प्रॉपर हम फॉर्मेट लिख के लेंगे, एग्जाम में कुछ नहीं आ रहा है तो भाई एटलीस्ट लाइन मार के आने का और ऐसा फॉर्मेट लिख के आने का और थोड़ा बहुत तो लिखने का, तो मार्क्स मिलेंगे स्टेप के। कैश फ्लो फ्रॉम कौन आएगा, फाइनेंशियल एक्टिविटी। मैं आपको सिखाऊंगा, अगर आप एग्जाम में कुछ पूरा सम भी नहीं भी आ रहा है तो भी थोड़े बहुत चीजें करके कैसे आपको maximum मार्क्स स्कोर करना वो भी सिखाऊंगा बेटा। इन सबका बेटा सम क्या होता है, net increase, net increase in cash and cash equivalent. Sir जितना भी कैश बढ़ाना उसमें हम क्या ऐड करेंगे, ओपनिंग कैश क्या करेंगे, ऐड करेंगे, तो उससे हमको क्या मिलेगा बच्चों, क्लोजिंग कैश मिलेगा। हमको क्या मिलेगा, क्लोजिंग कैश मिलेगा। ठीक है, यस, सब मेरे साथ है यहां तक?
अब सर देखिए क्वेश्चन आपके सामने है बेटा जी। अब देखो सबसे पहले अपन शुरू कहां से करेंगे सर, सबसे पहले अपन शुरू कहां से करेंगे? देखो बच्चा लोग, ओके, देखो सर सबसे पहले हम लोग शुरू करेंगे ओपनिंग और क्लोजिंग कैश। जो जो भी आइटम यूज करें हम टिक मार कर, उससे क्या होगा, टैली करना इजी होगा, उससे आइडिया आएगा सर क्या यूज किया, क्या यूज कर, क्या यूज नहीं किया। इसे बच्चों सम टैली करना बेटा आपके लिए आसान होगा, ठीक है। देखो बच्चा लोग सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ओपनिंग और क्लोजिंग कैश। पहले ओपनिंग कैश, बोलो सर कैश इन हैंड, बोलो ओपनिंग कैश कितना आ रहा है चार हजार, क्लोजिंग कैश कितना आ रहा है जीरो। बोलो बच्चों ओपनिंग कैश कितना आ रहा है चार हजार, लिखते हैं। सो ओपनिंग कैश कितना आ रहा है चार हजार, क्लोजिंग कैश कितना आ रहा, नहीं ये आउटर कॉलम लिखते हैं, सब नेट जो बैलेंस है बेटा सबके टोटल देखो आउटर कॉलम में ओपनिंग कैश कितना आ रहा है चार हजार, क्लोजिंग कैश कितना आ रहा है जीरो, ठीक है। अब सर क्या करेंगे देखिए सर इसके बाद ना, अब देखो सर इसके बाद मैं आपको बताऊंगा, आप सबसे पहले बनाएंगे वर्किंग नोट नंबर वन। देखो इसके बाद सिंपली क्या बता रहा हूं, आप बनाएंगे वर्किंग नोट नंबर वन। बच्चा लोग वर्किंग नोट नंबर वन में आप लोग बनाइए चार अकाउंट, जो अच्छा रहेगा बेटा। अब मैं इसके बाद बनाऊंगा working note number one. Sir note one, ये बेटा अभी मेरे वे से बता रहा हूं, इससे थोड़ा सा बेटा अलग वे, थोड़ा मतलब मुझे लगता है कि इससे तो इजी पड़ेगा। ओके बेटा, वर्किंग नोट नंबर वन में हम लोग बनाएंगे चार अकाउंट। वो चार अकाउंट होते हैं पीएनएल एप्रोप्रिएशन अकाउंट, फिर बच्चा लोग आएगा प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट, फिर बच्चा लोग आएगा इसमें propose dividend account, propose dividend account, और फिर आएगा जनरल रिजर्व अकाउंट। बता बच्चों नोट नंबर वन में हम कितने अकाउंट बना रहे? चार। बोलो सर कौन कौन से? PNL appropriation account, provision for tax account, propose dividend account और बाद में क्या जनरल रिजर्व अकाउंट। एकदम आराम से शांति से करेंगे। सबसे पहले बच्चों हर अकाउंट का लिखेंगे ओपनिंग और क्लोजिंग। सर ये सारे लाइबिलिटी है, सारे लाइबिलिटी है, इसको ओपनिंग कहां पे आएगा क्रेडिट, क्लोजिंग कहां पे आएगा डेबिट। सारे बच्चों लाइबिलिटी, ओपनिंग कहां पे आएगा क्रेडिट, क्लोजिंग कहां पे आएगा डेबिट। ओपनिंग आएगा credit by balance brought down, so closing कहां पे आएगा डेबिट। ओपनिंग आएगा क्रेडिट में और सो क्लोजिंग कहां पे आएगा डेबिट में आएगा। ठीक है बच्चा लोग। अब सर एक काम करो बेटा, अभी सुनो फटाफट एक बार एक बार ओपनिंग क्लोजिंग लिख के लेते हैं हम लोग। क्या सब लोगों ने क्वेश्चन का फोटो क्लिक किया क्या बेटा?
ठीक है। अब बच्चों देखो हम सबसे पहले क्या करेंगे, ओपनिंग और क्लोजिंग लेते हैं सबका। सर सबसे पहले कौन क्वेश्चन फाइव में थे ना अपन लोग, क्वेश्चन फाइव पे थे ना अपन लोग। सर पहले अभी कौन कौन सा अकाउंट है सर देखो, पीएनएल अप्रोप्रिएशन किस नाम से दिया है, पीएनएल मतलब पीएनएल अप्रोप्रिएशन। ओपनिंग कितना है two lakh eighty eight thousand, closing कितना है टू लाख तीन लाख साठ हजार। ओपनिंग कितना है बच्चों two lakh eighty eight thousand, closing कितना दिया तीन लाख साठ हजार। नेक्स्ट कौन है, provision for tax. Sir tax का ओपनिंग कितना आ रहा है, कहाँ पे क्या रहे सर जो टैक्स ओपनिंग कितना आ रहा है चार लाख बत्तीस हजार है, क्लोजिंग कितना आ रहा है चार लाख आठ हजार। ओपनिंग कितना आ रहा है चार लाख बत्तीस हजार, क्लोजिंग कितना आ रहा है बच्चों चार लाख आठ हजार। नेक्स्ट कौन है, प्रपोज डिविडेंड। सर डिविडेंड का ओपनिंग कितना आ रहा है, सर डिविडेंड का ओपनिंग कितना आ रहा है बच्चा लोग one seventy two eight hundred, closing कितना आ रहा है वन लाख फोर्टी थाउजेंड, ओपनिंग कितना आ रहा है one seventy two eight hundred और क्लोजिंग कितना आ रहा है वन लाख फोर्टी फोर थाउजेंड, बराबर है। नेक्स्ट कौन है बताइए सर, यहाँ पे जनरल रिजर्व, सर रिजर्व को ओपनिंग कितना आ रहा है नौ लाख साठ हजार और क्लोजिंग कितना है आठ लाख सोलह हजार। ओपनिंग कितना है नौ लाख साठ हजार और सर क्लोजिंग कितना आ रहा है आठ लाख सोलह हजार। ठीक है, चलो सर सबको झेपा बच्चों यहाँ तक सबको झेपा बच्चों। चलो सर अब सर देखिए, अब इसके बाद देखो आगे, ठीक है। अब देखो बच्चा लोग, अभी सर एक एक अकाउंट हमें क्लोज करना है। सर देखो मैं पहले हर एक का लॉजिक पहले समझाता हूँ, मुझे नहीं पता आपने सब पहले ठीक से पढ़ा नहीं पढ़ा, मुझे नहीं पता, लेकिन देखो मतलब यहाँ पे जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो देखो यहाँ पे यूट्यूब पे बहुत से बच्चे ऐसे हो सकते हैं जो पहले ठीक से नहीं पढ़ा होगा, समझाया क्या। मैं पूरा एक बार हर एक लॉजिक बताता हूँ। पहले पीएनएल अप्रोप्रिएशन, ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो प्रॉफिट था, ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो प्रॉफिट था, इसमें क्या ऐड होगा इस साल का नेट प्रॉफिट, उसमें ऐड होगा इस साल का नेट प्रॉफिट, समझा बच्चों। ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो, मतलब ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो प्रॉफिट था, इसमें ऐड क्या होगा इस साल का नेट प्रॉफिट, दोनों मिला के जो प्रॉफिट है, पहले का और अभी का मिला के प्रॉफिट है, दोनों मिला के जो प्रॉफिट है उसमें से कुछ क्या करोगे, डिविडेंड क्या करोगे, प्रपोज, कब, इस साल।
कुछ टैक्स क्या क्या करोगे, प्रोविजन कब करोगे, इस साल। कुछ क्या करोगे, ट्रांसफर कहां पे करोगे, जनरल रिजर्व। ये तीन बातों पे ध्यान रखना बेटा जी, ये हमारे नॉन कैश आइटम में ऐड होने वाले, ठीक है बच्चों। ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो प्रॉफिट था, इसे बच्चों ऐड क्या होगा, इस साल का नेट प्रॉफिट क्या होगा, ऐड। उसमें से आप क्या करोगे, कुछ डिविडेंड क्या करोगे, प्रपोज, कुछ क्या करो, टैक्स क्या क्या करोगे, प्रोविजन, कुछ रिजर्व को क्या करोगे, ट्रांसफर, बाकी बच्चों क्या बचेगा, क्लोजिंग बचेगा, ठीक है। अब सर देखिए नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पे ये अकाउंट लॉजिक क्लियर बेटा जी। अब देखो यहाँ पे पीएनएल अप्रोप्रिएशन को मांगता है प्रोविजन फॉर टैक्स, मतलब इस साल कितना टैक्स का प्रोविजन किया। सर क्या मांगता है आपको, इस साल कितना टैक्स का प्रोविजन किया है, उसके लिए हम क्या बनाएंगे बच्चों, प्रोविजन फॉर टैक्स का अकाउंट। इसके लिए हम क्या बनाएंगे, प्रोविजन फॉर टैक्स का अकाउंट। ओके, अब देखो सर कैसे बनाएंगे, देखो टैक्स का अकाउंट, इसका लॉजिक पता बच्चों, ओपनिंग मतलब पहले से, देखो प्रोविजन फॉर टैक्स का मतलब क्या है, ओपनिंग मतलब पहले से इतना टैक्स पे करना था, ओपनिंग मतलब पहले से इतना टैक्स पे करना था, इसमें ऐड क्या होगा, इस साल का टैक्स। ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो टैक्स पे करना था, इसमें ऐड क्या होगा, इस साल का टैक्स, वो कहां पे आएगा, पीएनएल अप्रोप्रिएशन। देखो ना यहां पे क्या हो रहा है, क्रेडिट, यहां पे क्या हो रहा है, debit. If tax account is credited by appropriation then appropriation is debited to provision for tax. Opening मतलब पहले से कुछ तो टैक्स पे करना था, उसमें ऐड होगा इस साल का टैक्स, पहले का और अभी का मिला के जो टैक्स पे करना था बच्चों, पहले का और अभी का मिला के जो टैक्स पे करना था उसमें से क्लोजिंग मतलब एंड में कुछ तो टैक्स करना बाकी है। मैं दोबारा बता रहा हूं, पहले का और अभी का मिला के जो टैक्स पे करना था उसमें से क्लोजिंग मतलब एंड में कुछ तो टैक्स पे करना बाकी है, तो बाकी टैक्स आपने पे किया, बाकी टैक्स आपने क्या किया, पे किया। झेपा नालायक हो। नेक्स्ट प्रपोज डिविडेंड। अगर थोड़ा भी लॉजिक में दिक्कत है प्लीज आप लोग कमेंट करके मुझे बताओ, मैं लॉजिक रिपीट करूंगा, चिंता मत करो, ठीक है ना सर। इस सेकंड लॉजिक रिपीट करो, मैं रिपीट करूंगा। अब जब तक आप कुछ नहीं बोलेंगे मैं ऐसे बिलीव करूंगा कि आपको समझाए करके, तो बच्चों मैं आगे बढ़ता जाऊंगा, चलेगा क्या? तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कितना मुझे रोकना है या नहीं रोकना है, ये बच्चों आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। ठीक है सर, नेक्स्ट क्या देखिए, प्रपोज डिविडेंड। ओपनिंग मतलब पहले से, प्रपोज डिविडेंड के बैलेंस में एरर है, उल्टा लिखा प्रपोज डिविडेंड मैंने, अरे हाँ ओपनिंग क्लोजिंग उल्टा लिखा है मैंने, बराबर मैंने, बराबर बराबर, ये ओपनिंग था ना, ये वन लाख फोर्टी फोर, ये वन सेवेंटी टू आठ सौ क्लोजिंग है, सॉरी गलती हो गया मुझसे। ठीक है चलो बेटा, now back to account का लॉजिक। सब प्रपोज डिविडेंड, ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो डिविडेंड पे करना, तो ओपनिंग कितना इतना है बच्चों, इसका मतलब क्या है, ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो डिविडेंड पे करना। चलो अच्छी बात, आपका ध्यान है बेटा जी, यस यस बेटा जी, वेरी गुड, चलो अच्छा लगा कि आपका ध्यान है बेटा जी। ओपनिंग मतलब पहले से इतना डिविडेंड पे करना था, उसमें ऐड क्या होगा, इस साल का डिविडेंड जो कहां से मिलेगा, पीएनएल एप्रोप्रिएशन। इस साल की बातें कहां से मिलेगी, पीएनएल एप्रोप्रिएशन। मैं दोबारा बता रहा हूं, ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो डिविडेंड देना था, उसमें ऐड क्या होगा, इस साल का डिविडेंड। सब पहले का और अभी का मिला के, सब पहले का और अभी का मिला के इतना डिविडेंड देना था, बोलो हाँ या ना, सब पहले का और अभी का मिला के इतना डिविडेंड देना था, उसमें से क्लोजिंग मतलब एंड में इतना देना रह गया, क्लोजिंग मतलब एंड में इतना देना रह गया, तो बाकी आपने पे किया ना बेटा, वही तो मेरा कौन है, डिविडेंड पेड है, बाकी आपने पे किया। सुनते जाएंगे लॉजिक बेटा जी। फिर जनरल रिजर्व, ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो रिजर्व था, ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो रिजर्व था, इस साल में कोई रिजर्व ऐड नहीं होगा, ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो रिजर्व था, उसमें से कुछ रिजर्व क्या करेंगे, ट्रांसफर। आई तो रिजर्व भी शायद से उल्टा लिखा है ऐसा लग रहा है मेरे को, मुझे रिजर्व भी उल्टा लिखा है। यस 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 बेटा, बेटा तभी बोलना चाहिए था ना रे। रिजर्व को ओपनिंग कितना बच्चा आ रहा है, आठ लाख सोलह हजार ना, हाँ मैंने गलती से उल्टे लिखे सब, मैंने फिगर होता रहता है, कोई दिक्कत नहीं, बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती है। ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो रिजर्व था, इसमें ऐड क्या हो गया, इस साल जितना रिजर्व ट्रांसफर किया कहां पे, आउट ऑफ प्रॉफिट। ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो रिजर्व था, इसमें ऐड होगा जितना रिजर्व इस साल क्या किया, ट्रांसफर। सर रिजर्व कभी पे नहीं होता, बाकी सब क्या बचेगा, क्लोजिंग में बचेगा। समझा बच्चा लोग, ये बच्चों लॉजिक में थोड़ा सा फास्ट बता रहा बच्चों, रेगुलर बेटा क्लास में, बच्चों रेगुलर बेटा लेक्चर में यहां तक बच्चों आने के बाद कैश फ्लो का फॉर्मेट और यहां तक बच्चों आने के लिए कम से कम मेरे को तीन घंटा लगता है बच्चों। तीन घंटे के बच्चों बातें मैंने अभी आपको सवा घंटे में समझा दी, तीन घंटे की बातें। आयो बेटा समझ पा रहे बेटा जी कि बच्चों revision लेक्चर बेटा जी थोड़ा सा मैं फास्ट चल रहा हूँ, ओके, क्योंकि अपने को प्रॉपर टाइम पे भी चीजें खत्म करनी है अपने को। चलो ठीक है सर, अभी एक एक अकाउंट अपन क्लोज करते हैं, सब मेरे साथ है। सबसे पहले अपन क्लोज करेंगे प्रोविजन फॉर टैक्स। देखो सर ये अकाउंट के पीछे हमारा मेन पर्पस क्या है सर, प्रोविजन फॉर टैक्स के पीछे क्या मिलेगा अपने को, दो बातें मिलेगी। एक तो इस साल कितना टैक्स का प्रोविजन किया है, इस साल जितना टैक्स का प्रोविजन किया है वो जाएगा नॉन कैश आइटम में, इस साल की बात है। और जितना टैक्स पेड किया ना वो ऑपरेटिंग में जाएगा नीचे।
सुनते जाना। प्रपोज डिविडेंड से मुझे दो बातें मिलेगी, इस साल कितना डिविडेंड प्रपोज किया, इस साल जितना डिविडेंड प्रपोज किया ना वो जाएगा नॉन कैश में, क्या होगा ऐड। और दूसरा क्या मिलेगा, कितना डिविडेंड पे किया है, जितना डिविडेंड पे किया है वो कौन है, cash flow from financial. General reserve से मुझे एक ही बात मिलेगी, इस साल कितना रिजर्व ट्रांसफर किया है वो जाएगा नॉन कैश आइटम में जाएगा। बोलो हाँ या ना? चलो सर इतना पहले हम समझ के लेंगे, सब पहले इतना पहले हम लोग समझ के लेंगे, चलेगा बच्चा लोग? ओके। अब सर देखिए सबसे पहले अपन क्या करेंगे, देखो सर सबसे पहले हम लोग करेंगे provision for tax account. Sir question में कुछ टैक्स के लिए कोई एडजस्टमेंट दिया है क्या? देखो सर टैक्स का मैंने ओपनिंग लिखा, क्लोजिंग लिखा, क्वेश्चन में कुछ एडजस्टमेंट दिया है क्या? देखो कुछ इंफॉर्मेशन देख लो, information A B C D E, बड़ा फटाफट बच्चों देख लो। देखो यहाँ पे टैक्स के बारे में, डिविडेंड के बारे में कुछ दिया क्या, एक बार देख लो। टैक्स डिविडेंड, नैन्सी बोले sir last time paper tough था तो थोड़े टफ क्वेश्चन भी कराना। बेटा नैन्सी मुझे बता बेटा, सबसे पहली चीज बेटा मुझे बता, जो मैं बेटा क्वेश्चन करने वाला वो एग्जाम में सेम क्वेश्चन आने वाला है क्या बेटा जी? नहीं, हाँ कि नहीं बेटा? और लास्ट टाइम पेपर टफ था, मान लो इस बार मैंने बहुत टफ क्वेश्चन करा दिए, आपको समझे ही नहीं क्वेश्चन, और एग्जाम में सब पेपर इजी आया तो डोंट जज ऑन पेपर लास्ट बेटा पेपर। आप पढ़ाई पे ध्यान दो बेटा, हमेशा बेटा बोलता हूँ आप पढ़ाई पे ध्यान दो बेटा जी, कंसेप्ट पे ध्यान दो बेटा, समझा क्या? पेपर आसान मुश्किल बेटा नहीं होता, और पेपर कैसा आएगा आप जज नहीं कर सकते बेटा जी, पहले कंसेप्ट तो बेटा क्लियर करो ना, बाद में easy question, easy tough question तुम देख लेना। और तुम्हारे कंसेप्ट ही नहीं क्लियर है, मुझे क्या, मैं दुनिया भर का टफ क्वेश्चन करा दूंगा और एग्जाम में नहीं आया तो क्या करोगे आप? फिर बोलो अरे सर सर ने कुछ भी क्वेश्चन करवाए एग्जाम आए नहीं, हाँ कि नहीं बेटा? तो हमेशा कंसेप्ट पे ध्यान दो बेटा, पेपर अपने हाथ में नहीं होता है। और अपने प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बेटा जी। चलो सर तो मुझे बताओ information A B C D E में कहीं पे टैक्स डिविडेंड रिजर्व के लिए कुछ बोला है क्या? नहीं। तो सर जो बैलेंस शीट में था उसी को हम क्या करेंगे, यूज करेंगे। Now listen to me, tax का बच्चा अकाउंट दिया है क्या? ओपनिंग मतलब पहले से। अब सर देखो इसमें अगर कुछ नहीं बोला तो क्या करेंगे? ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो टैक्स पे करना था, इसमें ऐड क्या हो गया, इस साल का टैक्स, इसको हम बोलते करंट ईयर का टैक्स। ये कौन है सर? इस साल का टैक्स है। उसमें से क्लोजिंग मतलब एंड में कुछ तो टैक्स पे करना रह गया, तो बाकी टैक्स आपने पे किया, बाकी टैक्स आपने पे किया। अगर सर सब में कुछ नहीं बोला है तो क्या करेंगे, कितना टैक्स पे किया? मैं अगर देखो एक तो बेटा देखो क्वेश्चन में नॉर्मली क्या करना चाहिए, इस साल का टैक्स देना चाहिए। अगर इस साल का टैक्स दिया है तो आपको क्या मिलेगा, कितना टैक्स आपने पे किया मिलेगा। या फिर अगर क्वेश्चन में कितना टैक्स पे किया है वो दिया है तो आपको क्या मिलेगा, इस साल का टैक्स मिलेगा। सर दोनों में से कोई भी एक चीज पता है तो बाकी आपको मिल जाएगा ना बच्चों।
बट सर इस सब में कुछ भी नहीं बोला है तो क्या करेंगे? अगर सर इस क्वेश्चन में कुछ भी पे नहीं दिया है तो simply use a common sense. आप मुझे बताइए अगर कुछ नहीं दिया है तो सबसे पहले आप कौन सा टैक्स पे करोगे, पिछले साल का या इस साल का? यूज अ कॉमन सेंस, अगर कुछ नहीं बोला है आप सबसे पहले कौन सा पे करोगे, प्रीवियस ईयर या करंट ईयर? सब प्रीवियस ईयर का। आप टैक्स में पढ़ते हो कि प्रीवियस ईयर का टैक्स हम पे कब करते हैं, करंट ईयर में, हाँ कि नहीं? अरे प्रीवियस ईयर का टैक्स कब पे करते हैं, असेसमेंट ईयर मतलब करंट ईयर में पे करते हैं। तो कुछ नहीं बोला है तो हम क्या बोलेंगे, जो पिछले साल का था ना वो हमने क्या किया, पे किया, और जो इस साल का था वो हमने क्या रखा बच्चों, पेंडिंग रखा। तो बच्चों हम लोग क्या करेंगे, क्रॉस करेंगे। झेपा के बच्चों, जो प्रीवियस ईयर का था उसको आप पे कीजिए और जो इस साल का है उसको रखिए क्लोजिंग में रखिए। समझा क्या बच्चा लोग? अब sir provision for tax account से आपको दो बातें मिले, यहां से कैश फ्लो में दो आइटम जाएंगे। सर ये कौन है हमारा, इस साल का टैक्स है। इस साल का टैक्स, इस साल का टैक्स वो कहां पे जाएगा, नेट प्रॉफिट में क्या होगा, एड बैक। सर ये नेट प्रॉफिट कौन था, आफ्टर टैक्स था। नेट प्रॉफिट कौन था, आफ्टर टैक्स। इसमें ऐड क्या होगा, इस साल का टैक्स। अरे झेपा क्या बच्चों, इस साल का टैक्स जो है ना वो नेट प्रॉफिट में ऐड कितना होगा, चार लाख आठ हजार। जो इस साल का जो टैक्स है ना उसे नॉन कैश बोलो, वो अक्रूड है। किसमें ऐड होगा सर, नेट प्रॉफिट। पहले मैं समझाता हूं ये नेट प्रॉफिट क्या है, मैं समझाऊंगा, चिंता मत करो बेटा। चलिए तो काम है, सबसे पहले नेट प्रॉफिट निकाल लेते हैं। सर ये नेट प्रॉफिट कैसे निकालते हैं? सर नेट प्रॉफिट से कैसे निकालते हैं? Simply opening minus closing. How to find sir net profit? Simply opening minus closing. Sir opening में कितना प्रॉफिट है, two lakh eighty eight thousand. So opening में कितना प्रॉफिट है, two lakh eighty eight thousand. Sir closing में कितना प्रॉफिट है, ओके तीन लाख साठ हजार। सर ओपनिंग में कितना प्रॉफिट है, सर ओपनिंग में कितना प्रॉफिट है सर जी, two lakh eighty eight thousand. Closing में कितना आ रहा है, तीन लाख साठ हजार। दोनों का डिफरेंस कितना आ रहा है, बोलो बच्चा लोग। अरे मेरे पास कैल्सियम नाले के बोलते जाओ, कितना आ रहा है, seven thousand. Opening minus closing, यही तो हमारा कौन है, नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है। और इस नेट प्रॉफिट हमने क्या किया, इस साल का टैक्स क्या किया, ऐड। सर इस साल का टैक्स ये तो हमने पोस्ट किया, और क्या पोस्ट करना पड़ेगा, टैक्स पेड। टैक्स पेड कहां पे आएगा, ऑपरेटिंग में नीचे आएगा ना। कितना टैक्स, टैक्स पे किया, चार लाख बत्तीस हजार। टैक्स पेड यहां पे, टैक्स पे किया ना बेटा, आउटफ्लो, तो माइनस साइन दो। झेपा क्या बेटा, तो इससे दो आइटम तो मिल गए, तो अपना फॉर्मेट भरना शुरू हो गया। ओके, अब हम जाएंगे प्रपोज डिविडेंड अकाउंट।
ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो डिविडेंड पे करना था, लॉजिकली ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो डिविडेंड पे करना था, उसमें ऐड क्या हो गया, इस साल का डिविडेंड। मैं दोबारा बता रहा हूं, ओपनिंग मतलब पहले से कुछ तो डिविडेंड पे करना था, उसमें ऐड क्या हो गया, इस साल का डिविडेंड। उसमें से क्लोजिंग मतलब एंड में कुछ तो देना रह गया, तो बाकी डिविडेंड आपने पे किया, बाकी डिविडेंड आपने क्या किया, पे किया। बोलो हाँ या ना? अरे झेपा क्या बच्चा लोग जो मैं बता रहा हूं, ठीक है। चलो सर अब हम क्या करेंगे, देखो सर अभी देखो सेम एज टैक्सेशन कुछ नहीं बोला तो क्या करेंगे, जो डिविडेंड ओपनिंग में था वो क्या करेंगे, पे। जो ओपनिंग में था वो क्या करेंगे, पे, और जो क्लोजिंग में था वो क्या रखेंगे, पेंडिंग। अब ध्यान से सुनना, हमने क्या बोला, कुछ नहीं बोला है। ओपनिंग वाला क्या करेंगे, पे, और क्लोजिंग वाला क्या रखा, पेंडिंग। ओपनिंग में कितना था, 1,44,000। ओपनिंग में कितना था, 1,44,000, वो हम पे करने वाले थे। रोहन बोला सर ऐसा भी लिख सकते हैं ना कि सर टैक्स का डिफरेंस इस साल का, नहीं बेटा वो प्रॉपर लॉजिक नहीं बेटा जी। बेटा जी अकाउंटिंग ऐसा नहीं बोलता, अकाउंटिंग बेटा ऐसा नहीं होता है बेटा। अकाउंटिंग में बेटा वो अप्रोप्रिएट बेटा वे नहीं बेटा जी, हमेशा ओपनिंग वाला टैक्स बेटा जी पे क्या ऐसे बोलने का, और जो इस साल का क्लोजिंग बेटा जी वो प्रॉपर अकाउंटिंग का तरीका है बेटा जी, ठीक है। जो प्रॉपर बेटा तरीका बता रहा बच्चे एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड जो तरीका वो बता रहा बेटा जी मैं आपको, ठीक है। चलो बैक टू सो क्वेश्चन, मैं क्या बता रहा सर, देखो सर मैं क्या बता रहा बच्चों देखना सर, हाँ चलो back to topic. Sir opening में डिविडेंड था कितना सर?